और वहाँ पे विकेट चांस बन जाता है तो मज़ा आएगा कि अगर यहाँ पे कुछ स्कोर जो है यहाँ पे कहीं ना कहीं निकालने में कामयाब हो जाते हैं, विकेट निकालने में कामयाब हो जाते हैं तो ओवरऑल कॉन्टेस्ट ऑन हो जाएगा। देखिए इंटरेस्ट मैं कहूँगा यहाँ पे कि मैच मे बी गुजरात जायंट्स हार जाए बट एटलीस्ट कॉन्टेस्ट तो क्रिएट होगा।
बिल्कुल। हाँ।
एटलीस्ट हम कहेंगे कि हाँ मैच चल रहा है, वरना तो जिस तरह पिछले मुकाबले में जो चेज रहा था दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से, अगर उसी तरह का चेज रहने वाला है तो फिर वो वही हो जाएगा यार। हम कह रहे थे ना थोड़े दिन पहले कि इससे अच्छा तो हम क्लब क्रिकेट में एंजॉय कर रहे हैं,
फिर फिर ना फिर प्रॉब्लम प्रॉब्लम ये हो जाती है कि भले रन पड़ रहे होते हैं उस मैच में, फिर भी मैच बोरिंग हो जाता है।
बोरिंग हो जाता है।
क्योंकि आपको पता है कि ये टीम तो जीत ही रही है। एक चीज़ होती है कि मैच में रन पड़ रहे हैं, लेकिन आपको 200 से भी ज़्यादा का टारगेट चाहिए। तो अभी भी आपका श्योर नहीं है कि आप मैच जीत पाएँगे या नहीं जीत पाएँगे।
रन पड़ते हुए हमेशा पहली पारी में अच्छे लगते हैं, दूसरी पारी में मज़ा आता है कि मैच डिफ़िकल्ट होना चाहिए और आखिरी ओवर तक जाने वाला होना चाहिए।
पहले हाँ। हाँ।
अगर ऐसा होता है तो मज़ा आता है, अदरवाइज़ तो फिर वो वही सीन है जो हम पास में देखते आए हैं कि यार अबे यार बना लिए, अबे चल हटा, खत्म हो जाएगा मैच।
चलो हाँ।
मतलब अगर हम दोस्ती यारी में बैठे होते हैं ना तो हम ये कहते हैं अबे हटाना, क्या मैच को देख रहा है, क्यों टाइम पास कर रहा है यार, जीतना तो दिल्ली नहीं है।
क्या मैच है? हाँ। उठ के उठ के चले जाते हैं अब तक हम लोग।
एग्जैक्टली, दिल्ली ने जीतना है, तो ये ऐसा होता है। Meg Lanning छः मैचेस 221 रन, हालांकि एलिसा पेरी के काफ़ी करीब एलिसा पेरी पहुंच चुकी है, इनके 205 रन हो चुके हैं उनके।
कितने रन हो गए? अरे वाह अच्छा।
तो यहाँ पे अगर 40-50 रन की नॉक आज नहीं खेली तो अगले मुकाबले में एलिसा पेरी इनको ओवरटेक करती हुई नजर आ सकती है। हालांकि अब तक इस टूर्नामेंट में इनके सर से कैप नहीं उतरा है, जैसे हमने बॉलर में पर्पल कैप में से जो है साइका इशाक के सर से कैप उतरते हुए नहीं देखा है।
पर्पल कैप में। साइका शाक।
तो वन साइडेड अभी तक दोनों साइड से नजर आ रहा है, बट यहाँ पे अब टफ कंपटीशन एलिसा पेरी खेलते हुए नजर आ रही है। 148 is the target, chase is on. एक स्लिप, एक गली, एक पॉइंट, एक शॉर्ट कवर, एक मिड ऑन, एक मिड ऑफ, एक शॉर्ट मिड विकेट फील्डर। पहली गेंद पैड पे लग गई है, करीबी मामला है ये, करीबी मामला है ये।
हो आउट बिल्कुल करीबी मामला हो सकता है, लेकिन शायद इंपैक्ट कहीं लेग साइड पे पड़ेगा बॉल का, जो पिचिंग लेग होता है वहां पे शायद जो है परेशानी हो सकती है, लेकिन शायद हाँ ले लेते हैं वो।
अंपायर्स कॉल पे रिव्यू बच जाएगा अगर लेना चाहे यहाँ पे तो,
उन्होंने तो कह दिया कि ले लो, छोड़ दिया, नहीं लिया, नहीं लिया, रिव्यू नहीं लिया, रिव्यू नहीं लिया गया, रिव्यू नहीं लिया गया और उनको किसी भी तर, तरीके से वो नहीं, या ले लिया गया क्या, कहीं से कुछ समझ ही नहीं आ रहा।
क्योंकि ऑफ स्टंप की तरफ जाके खेल रही थी यहाँ पे। नहीं, रिव्यू लिया गया है।
ले लिया गया, कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। जिस तरीके सारे प्लेयर जा रहे थे, मेरे को तो लग रहा था कि आ, नहीं लिया गया, लेकिन यहाँ पे चांस बन सकता है, यहाँ पे पहली बॉल पे अगर विकेट मिल जाए। बट मुझे ये लग रहा है कि कहीं पिचिंग आउटसाइड लेग ना हो, बस वही चीज लग रही है मुझे।
नहीं, the only thing which is bothering me is क्योंकि ऑफ स्टंप की तरफ जाके खेल रही थी वो, तो अगर ज़्यादा मूव कर गई होंगी तो there are chances कि विकेट भी जा सकता है।
हाँ। यस हम्म।
बट मेजॉरिटी पे जो मुझे लग रहा है ये अंपायर्स कॉल पे डीआर रिव्यू बच जाएगा, ये करीबी मामला हो सकता है।
हाँ शायद करीबी मामला हो सकता है, लेकिन मेरे को बस पिचिंग का ही लग रहा है। पिचिंग का देखते हैं कहाँ हो रहा है, क्योंकि बॉल पड़ के ना थोड़ा सा अंदर की तरफ गया, जैसे सीधी हो जाती है ना बॉल, तो पिचिंग मेरे को अगर पिचिंग सही है तो भैया आपको पहली बॉल पे विकेट मिल जाए, क्योंकि क्रैश तो सीधा स्टंप्स पे करेगी, क्रैश ही करेगी।
सही है, पिचिंग तो ठीक है।
बस आपको यही देखना है कि पिचिंग तो कहीं आउटसाइड लेग स्टंप नहीं हो रही है, अगर वो चीज़ नहीं हो रही है तो भैया पहला विकेट ही मिल गया है पहली बॉल पे।
गुजरात जायंट्स को। देखना बाकी अब क्या देखते हैं यहाँ पर। मेग लेनिंग भी थोड़ी सी नर्वस है क्योंकि उनको पता है कि पिच जो है बिल्कुल ठीक हुआ है जब उनके पैड पे लगी है, तो यहाँ पे बहुत ही बहुत ही नज़दीक हो सकता है, बेरेस्ट ऑफ मार्जिन से अंपायर्स कॉल हो सकता है।
मुझे अंपायर्स कॉल लगा, मेरा डिसीजन अंपायर्स कॉल है। Let's see.
आ, जी नहीं, आउट है, ये आउट है भाई, आउट है।
हाँ पिचिंग ठीक है, पिचिंग भी ठीक है, इम्पैक्ट भी ठीक है।
ओ नहीं, अंपायर्स कॉल, अरे
विकेट्स अंपायर्स कॉल, मैं बोल रहा हूँ ना, विकेट्स अंपायर्स कॉल होगी यहाँ पे, बच गई यहाँ पे शेफाली मैम।
यार ये तो मेरे को वैसे आउट लग रहा था।
नहीं, शफल करते हुए जब बॉल लगती है ना तो यूजुअली अंपायर्स कॉल होता है। अब वो, वो किस्मत होती है बैटर की कि यार यहाँ पे जो हो गया तो अंपायर ने आउट दे दिया तो दे दिया यहाँ पे।
हो गया तो हो गया।
और काफ़ी नाखुश नजर आई यहाँ पे, यार ये आउट था यहाँ पे, ऐसा सोच में आया होगा यहाँ पे या गार्थ के, बट अनफॉर्चुनेटली अंपायर ने नॉट आउट दिया तो नॉट आउट देखने का मौका मिलेगा। और अंपायर के चेहरे पे स्माइल आई है, ये है, मैंने कहा था। दूसरी गेंद ले जाने के लिए तैयार एक बार फिर मेग लेनिंग है स्ट्राइक पे, तो बड़ा विकेट था ये मेग लेनिंग का अगर गिर जाता तो। दूसरी गेंद के लिए एक बार फिर पैड्स पे थी, बहुत शानदार गेंदबाजी।
किम गार्थ काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रही है और अच्छी बात यह है कि अपनी <laughs> अपने आ, वतन की कैप्टन को कर रही है, तो अपना भी जो है अपना प्रोस्पेक्ट बढ़ा दिया, अपना स्टॉक बढ़ा रही है उनके सामने कि भैया you can give me a chance. काफ़ी अच्छी बॉल थी यार, पढ़ के थोड़ा सा अंदर की तरफ आया बट उतना नहीं आ सका कि मेग लेनिंग का जो है विकेट यहाँ पे ले सके। और दे न्यू इट कि बहुत ही बेरेस्ट ऑफ मार्जिन से यहाँ पर जो है मेग लेनिंग बचे। तीसरी बॉल के तैयार, अच्छी बॉल फिर से खेला उसको ऑन साइड की तरफ, एक रन लेने में कामयाब। तो आपको ध्यान से खेलना पड़ेगा यहाँ पर किम गार्थ को, क्योंकि लाइन और लेंथ बहुत ही सटीक रखी हुई है अभी तक किम गार्थ ने। इन्होंने फाइव विकेट हॉल भी लिया था आ, अपने पहले ही मैच में। उस दिन दो फाइव विकेट हॉल लिए गए थे। सुबह जो है, सुबह वाले मैच में तारा नॉरिस ने लिया था और शाम वाले मैच में किम गार्थ ने ही फाइव विकेट हॉल लिया था और उसके बावजूद उनकी टीम जो है हार गई थी। तो काफ़ी अनफॉर्चुनेट होता है। चलिए दो प्लेयर्स जो हैं आपने तीस गज घेरे के बाहर लिए हुए हैं, एक डीप स्क्वायर लेग पे खड़े हैं और एक कवर रीजन की तरफ खड़ी हुई है। तैयार है चौथी गेंद के लिए यहाँ पर किम गार्थ। फिर से शफल किया यहाँ पे, लेकिन आउटसाइड एज लगा और फर्स्ट फील्डर की फर्स्ट जो स्लिप पे खड़ी है उस फील्डर के हाथों के बीच में से ये बॉल गई, एक रन मिल जाएगा। लेकिन दोनों ही बैटर जो हैं अब थोड़े से नर्वस फील करते हुए यहाँ पे, क्योंकि बॉल स्विंग कर रहा है और जो लाइन और लेंथ पकड़ के रखी हुई है ना किम गार्थ ने, यहाँ पे मुझे लग रहा है कि विकेट मिल सकता है बहुत ही जल्दी।
बिल्कुल विकेट मिल सकता है, करीबी मामला हो सकता है यहाँ पे। शेफाली वर्मा अब तक powerful striker of the season रही है, सबसे ज़्यादा छक्के उनके नाम है और बढ़िया बैटर वो करते हुए नजर आई हैं। पांचवी गेंद एक ऑफ स्टंप के बाहर कट किया इसको, <clears throat> रन लेने के लिए निकल पड़ी है, पूरा भी कर लिया जाएगा। अच्छी शुरुआत हुई है गुजरात जायंट्स की, क्योंकि पहले ओवर में कोई बाउंड्री नहीं आई है।
यस
देखने वाली बात है यहाँ पे क्या लास्ट बॉल पे ऐसा कुछ खास देख पाएंगे। तीन रन बिना किसी विकेट के नुकसान के। लाइक करिए दोस्तों वीडियो को जैसे जैसे आप जुड़ते जा रहे हैं। अगर आपको मज़ा आ रहा है इस कॉन्टेस्ट को सुनने में तो भी यहाँ पे ज़रूर लाइक का बटन दबाइएगा। और I am very excited कि ये कॉन्टेस्ट किस तरफ जाता है। कि वो कहते हैं ना ऊँट किस तरफ करवट लेगा, करवट लेटेगा, क्या होती है कहा तो ऐसा कुछ हो सकता है।
<laughs> यस, चलिए आखिरी बॉल के लिए तैयार है यहाँ पे किम गार्थ। अभी तक तो बहुत ज़बरदस्त ओवर गया है यार, महज तीन रन गए, लेकिन वो तीन रन भी वो काफ़ी ज़्यादा जो है इतने बड़े जो है मेरे को अच्छे शॉट लगे नहीं जिस तरीके से मारते हैं। और यहाँ पे बड़ा शॉट लगा दिया है, अपने आप को रूम दिया, लेकिन कवर रीजन पे एक फील्डर ले रखा है, तो ये अच्छी फील्डिंग की जो है जमावट करी है, क्योंकि उनको पता है कि पहले कुछ ओवर्स में आ, जो शेफाली वर्मा है वो इस रीजन में काफ़ी शॉट्स खेलते हैं और ये उनका यही प्लान था, लेकिन इस बार फील्डर ले रखे हैं तो कोई रन सिर्फ ज़्यादा नहीं मिलेगा, एक ही रन मिलेगा।
प्रियंका का मैसेज आया, सर गुड नाइट जी, आप बहुत अच्छी Commentary करते हैं।
पहले ओवर में चार रन है।
अरे अच्छी Commentary कर रहे हैं तो थोड़ी देर और रुकिए, मैच को देख के जाइए, इंटरेस्टिंग मैच है और दिल्ली का मैच है तो मज़ा ही आएगा यहाँ पे जब ताबड़तोड़ बैटिंग कहीं ना कहीं शुरू हो जाएगी।
Thank you.
बाकी कोई दिक्कत नहीं है अगर आप जाना चाहते तो यहाँ पे। कम ऑन गुजरात जायंट्स को सपोर्ट कर रहे हैं सत्यम। कुतु सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं। बहुत ख़राब मैच है ये कह रहे हैं।
Kutu
भाई कहाँ ख़राब मैच है, इंटरेस्टिंग मैच है। विकेट गिर गया तो और इंटरेस्टिंग हो जाएगा। भाई आईपीएल मेंस में गुजरात की टीम कैसी लग रही है?
yes,
अच्छी लग रही है, पहले ही मैच में पता लग जाएगा कैसी लग रही है।
अच्छे लग रहे हैं काफ़ी। यस, क्योंकि सीएसके के साथ खेलेंगे तो मज़ा आएगा मैच देखने में।
बिल्कुल सर जी, टुमारो की प्लेइंग इलेवन कुछ इस प्रकार होने वाली है कि एल राहुल गिल ओपन करेंगे, virat kohli एट तीन, स्काई एट चार, ईशान किशन एट पाँच, हार्दिक पांड्या एट छः, जडेजा एट सेवन, यूवी नहीं नहीं भूवी, वो भूवी लिखना चाह रहे होंगे, यूवी हो गया। उसके बाद eight, Shami at nine, Siraj at ten and Umran at eleven.
या तू उधर चला।
तो ये है प्लेइंग इलेवन। भाई एक गड़बड़ आपने की है यहाँ पे इस प्लेइंग इलेवन में, और वो ये है कि आपने ओपन करा दिया के एल राहुल को, जबकि ओपन करना चाहिए था गिल और ईशान किशन को।
चले यहाँ पे पहली गेंद कराई है तनुजा कंवर ने, बड़ा शॉट लगाना चाहती थी लेकिन ब्लॉक होल में बॉल कराई गई थी, इसलिए ठीक से कनेक्ट नहीं कर पाए। यहाँ पे बड़ा शॉट लगा दिया है लॉन्ग ऑन की तरफ और छह रन यहाँ पर मिल जाएंगे, क्योंकि फील्डर जो है वो मिड ऑन की जगह पे खड़े थे तो इसलिए चांस लिया और लॉन्ग ऑन पे एक छक्का लगा दिया।
छह रन, छह रन चल गया बल्ला।
ग्यारहवां छक्का है यहाँ पे शेफाली वर्मा का इस टूर्नामेंट में, और क्या इंपैक्टफुल प्लेयर रही है। दूसरी बॉल में, दूसरी पहली बॉल पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा फंसा लिया था, लेकिन दूसरी बॉल पे अपने आर्म्स को रिलीज किया और छियासठ मीटर का ये छक्का लगा दिया।
मेरी तो फेवरेट है भाई।
स्कोर हो गया दस, एक दशमलव दो ओवर के बाद शेफाली वर्मा आठ रन बनाकर खेल रही वहीं मेग लेनिंग ने अभी तक दो रन ही बनाए। तीसरी बॉल के लिए तैयार हैं तनुजा कंवर, फेस करेंगी इसको फिर से शेफाली वर्मा ही। किस तरीके की अब कुछ लाइन को खींच के कराती हैं बॉल या फिर से फ्लाइट डिलीवरी आएगी वो देखना भी बाकी है। तीसरी बॉल के लिए तैयार है यहाँ पर, फिर से फ्लाइट डिलीवरी, लेकिन इस बार जो है ब्लॉक होल में कराई गई थी। लो फुल टॉस जरूर बनाया, लेकिन बैक टू द बॉलर खेला। स्कोर अभी भी दस बिना किसी नुकसान के।
चलिए ओवर की चौथी गेंद को लेकर तैयार हैं, सामने होंगी शेफाली वर्मा। डायगनल आते हुए बाएं हाथ से राउंड द विकेट आगे बढ़ के गेंद को खेल दिया, लेकिन सीधा गेंदबाज के हाथ में, लेकिन रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी दस बिना किसी नुकसान के एक दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। यहाँ पे <clears throat> शेफाली वर्मा ने छह गेंदों का सामना किया और आठ रन बना के खेल रही हैं। बाएं हाथ से राउंड द विकेट पीछे हटी और गेंद बोल्ड हो गई। यहाँ पे पैड पे लगी गेंद और सीधा जाके स्टंप्स में जाके लग गई। तो एक बहुत ही बड़ा झटका दिल्ली की टीम को लगता हुआ यहाँ पे।
बहुत बड़ा झटका लगा है। शेफाली वर्मा आउट होके जा रही हैं, आठ रन बना के सात गेंदों का सामना किया है। तो the chase is on now because हम जैसी उम्मीद कर रहे थे बिल्कुल वैसे ही प्रदर्शन हुआ। ये खराब शॉट सिलेक्शन है और बॉलर की भी तारीफ करूंगा यहाँ पे आयुष भाई, बैटर को फॉलो किया, वो जानते हैं बैकफुट पे जाके लेग स्टंप के बाहर यूजुअली जाके शॉट मारना पसंद करती हैं, तो इस बार फॉलो किया और उनके पैड्स को टारगेट किया, बॉल पैड के अंदरूनी किनारा लगा और जाके स्टंप्स पे टकरा गई। आठ रन बना के आउट हुई। पहली बॉल पे इस ओवर की बची थी सिमिलर शॉट खेलते हुए।
हम्म। चलिए खराब शॉट सिलेक्शन, लेकिन यह अनलकी भी रही कि पैड्स पे ले जाके जो है बॉल सीधा विकेट पे गिरा और अपना विकेट जो है यहाँ पे गवा के चली गई। तो अच्छी शुरुआत यहाँ पर गुजरात जायंट्स के लिए। लेकिन यार दिल्ली और मुंबई की ना एक बात अच्छी है कि इनकी बैटिंग बहुत डीप है, तो इसलिए इतना फर्क नहीं पड़ता अगर पहले कोई आउट हो जाए। एलिस कैप्सी आके आपका जो है वो आ, वो सारा प्रेशर ले सकती हैं, देन उसके बाद जमाइमा रॉड्रिगेस हैं आपके लिए, फिर देन मैरिजन कैप हैं, तो इतना अभी बैटिंग लाइनअप बचा है आपका।
कैप भी है,
तानिया भाटिया भी बैटिंग कर सकती है, तो इतना परेशानी इसलिए नहीं होती। और यहाँ पे आते ही हुक जो है कर दिया है, स्कूप कर दिया इस बॉल को और ये जा रही है फाइन लेग बाउंड्री की दिशा की
स्कूप,
है ही नहीं कोई फील्डर।
ओर और चार रन मिल जाएंगे। तो आते ही यहाँ पर एलिस कैप्सी ने आ, फायदा उठाया इस फील्ड प्लेसमेंट का और बहुत ही जबरदस्त स्कूप लगाया यार, और प्री मेडिटेटेड था बॉलर ने, अभी अभी हाथ ऐसे ही किया था, उनको पता था कि मेरे को क्या शॉट खेलनी है।
बिल्कुल आते ही ऐसा शॉट लगाना ये दिखाता है कि कितना आत्मविश्वास है कैप्सी में, कमाल का मतलब।
कॉन्फिडेंस, यस यस।
और अच्छे से गेंद को पिक भी किया, गेंद की पहले लाइन में आई और फिर सीधा बॉल को विकेट कीपर के ऊपर से उठा दिया। दो ओवर की समाप्ति के बाद चौदह है दिल्ली का स्कोर, एक विकेट के नुकसान पे। 108 गेंदों में एक रनों की आवश्यकता। रिक्वायर्ड रन रेट है इस समय सात दशमलव चार चार का और करंट है सात दशमलव शून्य शून्य का। नए ओवर की शुरुआत में मैग लैनिंग हो गई स्ट्राइक पे, जो कि चार गेंदों पे दो रन बना के खेल रही है। दाएं हाथ से ओवर द विकेट, full length की बॉल स्टंप्स में पैड पे लगी है गेंद, अपील की गई लेकिन अंपायर ने नकारा।
ओए आउट है भाई, आउट है, ये तो आउट है यार। क्या मेरे ख्याल से इनसाइड एज ना लगाओ कहीं तभी हो सकता है, नहीं तो बॉल तो क्योंकि बहुत ही आ, किम गार्थ जो है बिल्कुल उनकी याद दिला रही है, जैसे इजी वॉन्ग बॉल कराती है ना स्विंग और वैसी तेज, बिल्कुल वैसी ही बॉल करा रही है।
हम्म, जी।
और इनकी बॉलिंग में रन बनाना बहुत मुश्किल हो रहा है। हमने पहली, पहले ओवर में भी देखा था कि स्विंग करा रही हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि लाइन और लेंथ बहुत अच्छी है इनकी। पहली बॉल में भी आपने देखा कि बॉल स्विंग हुआ और परेशान किया यहाँ पे मेग लेनिंग को। दूसरी बॉल के लिए तैयार हैं और इस बार भी फिर से डिफेंड किया ऑफ़ साइड की तरफ़ और जो शॉर्ट थर्ड मैन की जो फील्डर है इस बॉल को पकड़ेंगी और कोई रन नहीं मिलेगा। तो मेग लेनिंग को यहाँ पे परेशानी होती, परेशानी ये नहीं होती हुई कि वो रन नहीं बना पा रही है, बॉलिंग बहुत अच्छी हो रही है उनके खिलाफ।
बिल्कुल सही कहा आपने, बॉलिंग वाकई में बहुत अच्छी हो रही है और इतना आसान नहीं है, प्रेशर में वो भी नज़र आ रही है, नया विकेट है, बैटिंग में अभी कुछ खास मदद कर नहीं रहा है। <clears throat> हालाँकि मैक लेनिंग को कॉन्फिडेंस में आने के लिए सिर्फ एक ही शॉट चाहिए, एक चौका वो लगा लेंगी तो कॉन्फिडेंस का वापस आ जाएगा और उसके बाद तो फिर हम जानते हैं कि क्या कुछ होता हुआ नज़र आता है।
यस
इस बार अंदर अंदर आती वाली गेंद, अंदरूनी किनारा लगा, वापस बॉलर की तरफ फील्ड किया गया, रन नहीं मिलेगा। तो धीमी शुरुआत दिल्ली की तरफ से भी है, तो चेज बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है।
यस
हालांकि पावर प्ले के अंत में हम ज़्यादा बेहतर स्थिति को समझ पाएंगे कि किस तरह का कंडीशंस है यहाँ पे, बट ओवरऑल जो हम चौदह पंद्रह ओवर्स की बात कर रहे थे वो यहाँ पे अब थोड़ा सा और नीचे जाएगा और ऐसा लगता है कि शायद उन्नीस ओवर्स तक भी ये मुकाबला जा सकता है, इवन लास्ट ओवर तक, you never know, but you have to wait for none of the three overs to see in which way this match is going. Flighted delivery off stump के बाहर, आउट स्विंगर थी ये, वाइड करार दी गई। नहीं यार, ये वाइड नहीं थी,
<laughs> बात दे दी गई है।
दे दी गई भाई।
चले वो यार हमेशा ना बहुत ही अनलकी अनफॉर्चुनेट रहता है बॉलर के लिए, क्योंकि बेरेस्ट ऑफ़ मार्जिन से कभी कभार वाइड दे देते हैं। आपको लगता है कि वाइड नहीं है लेकिन अंपायर ने दे दिया तो दे दिया।
दे दिया।
और अब आप भले ही आप रिव्यू कर सकते हैं, लेकिन शायद उन्होंने सोचा होगा कि क्यों रिव्यू अभी वेस्ट करें, बाद में जो है वो उसको करा सकता है।
बड़ी टीम के खिलाफ मैच ज़रूरत पड़ेगा।
यस
चौथी गेंद, इस बार मिडिल और लेग स्टंप पे गेंद की गई, फ्लिक कर दिया गेंद ऑन साइड पे, बहुत अच्छी फील्डिंग, एक ही रन मिलेगा, स्कोर हो जाएगा चार बॉल्स के बाद सोलह रन एक विकेट के नुकसान पे। और लेनिंग पहुंच गई, तीन रन बना के आठ गेंदों का सामना किया है। कैप्सी अब स्ट्राइक पे आ गए हैं, पहली गेंद पे चौका लगाया था उन्होंने, तैयार है इस ओवर को बड़ा बनाने में। दो गेंदें हैं, कम से कम एक चौका इस ओवर में ज़रूर चाहिए होगा, प्रेशर अगर अपने ऊपर नहीं लेना चाहते हैं। हालांकि प्रेशर की कोई बात ही नहीं है, करंट रन रेट छः की चल रही है, रिक्वायर्ड रन रेट कोई आठ दस पंद्रह की नहीं है, सेवन पॉइंट फोर टू की है, विच इज़ ईजिली गेटेबल.
यस
एक ओवर चाहिए होगा इस साढ़े सात की एवरेज को छः पे लाने के लिए, और मुझे नहीं लगता कि कुछ ज़्यादा देर लगने वाली है इसमें। ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद, खूबसूरत शॉट है, खूबसूरत फील्डिंग एज वेल, पॉइंट की तरफ रन बचाया अपनी टीम के लिए, dot ball, more over dot ball मिला है, तो स्कोर सोलह एक विकेट के नुकसान पे, प्रेशर अभी भी दिल्ली पे।
बिल्कुल डॉट बॉल
चलिए ओवर की अंतिम गेंद को लेकर चलेंगी यहाँ पे किम गार्थ, सामने बल्लेबाजी करेंगे एलिस कैप्सी, जो कि दो गेंदों का सामना कर चुकी हैं और चार रन बना के खेल रही हैं। यहाँ से दिल्ली की टीम टीम की शुरुआत तो कुछ अभी ठीक नहीं हुई है, लेकिन अच्छी बात यह है कि उनके पास बल्लेबाजी है, इसलिए इस प्रेशर को भी वो आराम से झेल सकते हैं। 103 गेंदों पे 132 रनों की आवश्यकता इस समय दिल्ली कैपिटल्स को ये मुकाबला जीतने के लिए। ओवर की अगली गेंद को लेकर तैयार है किम गार्थ, सामने कैप्सी। और यहाँ पे कैप्सी की बात कर, किम गार्थ की बात करें तो ये उनका सेकंड ओवर है, अब तक छः रन दिए हैं और कोई विकेट उनको नहीं मिली है। दाएं हाथ से ओवर द विकेट, दाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए स्टंप्स की लाइन में गेंद थी फुल लेंथ की, उसको ड्राइव कर दिया गेंद सीधे डीप कवर
Shot shot very good shot
बहुत बढ़िया।
पे चौके के लिए।
क्या फ़ायदा, चौके के साथ ओवर की समाप्ति हो गई, पूरा ओवर डॉट ज़रूर रहा था, लेकिन छः रन इस ओवर से भी आ गए। और जैसे कि हम लगातार बात कर रहे थे कि ज़्यादा मैं कहूँगा ओवर्स नहीं लगेंगे इस रिक्वायर्ड रन रेट को नेट जो करंट रन रेट है उस तक लाने में, इनफैक्ट उससे नीचे ले जाने में, क्योंकि अगर ये दोनों टच में आ गए और जिस तरह ये दोनों बैटिंग करती हैं उसी तरह बैटिंग करते हुए आ गई तो फिर चेज बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा डीसी टीम का।
हम्म
यस बहुत ही भारी हो जाएगा अगर इसी तरीके से एलिस कैप्सी भी, एलिस कैप्सी ने इस पूरे टूर्नामेंट में कैमियोज बहुत अच्छे अच्छे खेले हैं, कोई बड़ी पारी नहीं खेल पाए। आज अच्छा मौका है कि आज कोई बड़ी पारी खेल के जाए। एक्सप्लोजिव है, अगर आपने यहाँ पर कहीं बाईस तेईस गेंदों में कुछ ऐसा कुछ स्कोर बना दिया, फोर्टी एट, फोर्टी नाइन या फिफ्टी भी बना दी, तो आपने दिल्ली को एक फाउंडेशन दे दिया कि आप वो मैच बहुत आराम से जीत सकती हैं।
हम्म।
मेग लेनिंग जरूर उन्होंने स्टार्ट स्लो लिया है, लेकिन वो कब तक इतनी मतलब देर तक ज़्यादा स्लो नहीं रहेंगी, उनके अभी बल्ला चलेगा और फिर जब उनका बल्ला चलना स्टार्ट होगा ना, तब दिल्ली की परेशानी, तब गुजरात की परेशानी ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि वो एक ऐसी प्लेयर है जो कि खराब शॉट्स नहीं खेलती हैं।
बिल्कुल।
देखिए हमने मेग लैनिंग को देखा कि वो काफ़ी तेज़ गति से बल्लेबाजी करती है, लेकिन अभी उस मुकाबले में उनको ऐसी बल्लेबाजी करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि आपका एक विकेट गिर चुका है, यहाँ से संभल के खेलने की आवश्यकता।
हम्म नहीं ओए
यहाँ से फिर से स्कूप कर दिया है गेंद सीधे फाइन लेग की ओर, लेकिन खिलाड़ी गेंद को पकड़ लेगा पीछे दौड़ते हुए। रन हो जाएंगे 22, एक विकेट के नुकसान पे तीन दशमलव एक ओवर की समाप्ति के बाद। मेग लैनिंग वापस आएंगी स्ट्राइक पे, क्योंकि पिछली गेंद पे डबल लिया था मेग लैनिंग ने।
बाय द वे हरमनप्रीत कौर सबसे सक्सेसफुल कप्तान बन चुकी हैं आईपीएल की हिस्ट्री में, जिन्होंने नॉन स्टॉप पांच मैचेस जीते हैं, वो भी शुरुआती
यस ओ वेरी गुड।
आईपीएल की कि डब्ल्यूपीएल?
पांच मैचेस में, आईपीएल और वुमेन्स प्रीमियर दोनों दोनों के मिला के।
चलिए
इससे पहले महेंद्र सिंह धोनी के नाम था चार मैचेस पांच में से जीतने का, virat kohli के नाम है, rohit sharma के भी नाम चार मैचेस हैं, गौतम गंभीर के नाम भी चार हैं, हार्दिक पांड्या के नाम भी चार हैं, रविचंद्रन अश्विन के नाम भी इनफैक्ट चार हैं, ऋषभ पंत और वीरेंद्र सहवाग।
यहाँ पे लॉफ्ट किया गेंद को मिड ऑफ के खिलाड़ी के ऊपर चल गेंद सीधे लॉन्ग ऑफ पे चौके के लिए।
शॉट,
तो भैया स्टार्ट हो चुका है यहाँ पे ये गुजरात का पतन,
जी।
मारा मारी
गुजरात का पतन यहाँ से स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि मेग लेनिंग को जब आप ऐसे शॉट खेलने का मौका देंगे तो यहाँ से और ज़्यादा कॉन्फिडेंट ही होंगे।
पतन।
अच्छा कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद की पिच तक पहुंची और उसको खेला लॉन्ग ऑफ दिशा की ओर, एंड she knew कि भैया ये चौका ही जाने वाला है, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके शॉट लगाया था उनको पता था कि मिड ऑफ की फील्डर, हाँ मिड ऑफ की फील्डर को कवर कर लिया उन्होंने, तो चौका जो है मिल ही जाएगा।
हम्म। खिलाड़ी पीछे था नहीं ना।
चौथी गेंद के लिए तैयार है, स्कोर हो चुका है छब्बीस। अच्छा यहाँ पे शॉट तो लगाया है, लेकिन जो शॉट थर्ड मैन की फील्डर इस बॉल को पकड़ेंगी, मुझे लग रहा था ये भी चौका ही चला जाएगा जिस तरीके
बिल्कुल।
बिल्कुल।
से वो भाग रहे थे।
स्टंप्स की लाइन में गेंद थी, पीछे से हल्का सा पीछे हटी बैकफुट पे और गेंद को गाइड कर दिया था थर्ड मैन के खिलाड़ी के पास, लेकिन खिलाड़ी जो थी वो दौड़ करके पहुंच गई गेंद के पास।
देखिए 45-50 रन अगर छह ओवर में बने तो match is gone from Gujarat Titans,
हाँ बिल्कुल
ऑब्वियसली
Gujarat Giants की टीम की तरफ से। इस बार इनसाइड आउट खेला, इनसाइड आउट नहीं, सीधे बैट से खेला इसको लॉन्ग ऑन की तरफ, लेग स्टंप के बाहर की बॉल थी, बैकफुट पे जाके खेला गया। स्कोर अभी भी 28, एक विकेट के नुकसान पे पांच गेंदों के बाद। अब इस ओवर की आखिरी गेंद आनी बाकी है। लेनिंग दस रन बना के नाबाद हैं, बारह गेंदों का उन्होंने सामना किया है और कैप्सी ने नौ रन बनाए। Flight delivery, full toss pull किया है गेंद बाउंड्री की तरफ, चौका। बहुत ही बढ़िया शॉट लैनिंग के बल्ले से निकलता हुआ चौदह पे पहुंच जाएंगी, ओवर की समाप्ति हो जाएगी। This is what I said, current run rate required run rate से ऊपर।
बिल्कुल, और ये होना ही था यार। मैंने आपको यही कहा था कि मेग लेनिंग को सिर्फ एक शॉट की जरूरत होती है। एक शॉट से जब प्रेशर रिलीज हो गया है और आप अगर और उनको खराब बॉल दे देंगे आप फुल टॉस, तो व्हाट do you expect कि मेग लेनिंग जैसी प्लेयर जो है इस बॉल को छोड़ेंगी? वो बिल्कुल नहीं छोड़ेंगी।
बाउंड्री एक्सपेक्ट करते हैं हम फिर उसके बाद।
हाँ है ना, बाउंड्री एक्सपेक्ट, सारे लोग बाउंड्री एक्सपेक्ट करते हैं, लेकिन बॉलर एक्सपेक्ट करता है कि वो कुछ खराब शॉट खेलेंगे, वो नहीं होने से रहा यार।
<laughs>
उन्होंने वही चीज़ की जो जिसके लिए वो फेमस है कि रन्स बनाए। चार ओवर में बत्तीस रन बन चुके हैं यहाँ पर। मेरे को लगता है कि अगले दो ओवर में अट्ठारह के करीब रन और आएंगे और पचास बना लेंगे छह ओवर में।
पचास बने ना बने, पैंतालीस भी बन गए तो this is a successful power play for Delhi Capitals.
बढ़िया, और क्या।
और विकेट uh, नहीं गिरता है तो फिर गुजरात जायंट्स इज गॉन। आप देखिए रिक्वायर्ड रन रेट और करंट रन रेट में फ़र्क देखिए आप, required run rate is seven, current run rate is eight. और अभी दो ओवर्स के अंदर अगर हम पंद्रह बीस रन और बनते हुए देख रहे हैं तो ये करंट रन रेट और ऊपर जाएगा और रिक्वायर्ड रन रेट छः का ही रह जाएगा।
यस,
पांच ओवर की शुरुआत, पहली गेंद टप्पा खाने के बाद अंदर की तरफ आई, गार्डनर को बुला लिया गया है, शॉर्ट कवर की तरफ खेला गया, रन नहीं मिलेगा। स्कोर अभी भी बत्तीस, एक विकेट के नुकसान पे। कैप्सी स्ट्राइक पे है जिन्होंने नौ रन अब तक बनाए, पांच गेंदों का सामना किया है। इस बार बाल बाल बच गई यहाँ पे, फ्लाइट डिलीवरी थी, टप्पा खाने के बाद गेंद घूमा, ऑफ स्टंप के बाहर जाके स्वीप करना चाहती थी, लेग स्टंप के ऊपर से निकल गई गेंद यहाँ पे।
ओ
तो दिस इज लक,
आ आप देखिए ये बॉल जो है काफी स्लोअर थ्रू दी एयर था, इसलिए जो है उसको पकड़ नहीं पाई। पुल करना चाहती थी उसको आ, ये फाइन लेग की दिशा की ओर, बट वो उन्होंने मिस किया। और यहाँ पर भी जो है आराम से खेलना पड़ेगा। एलिस कैप्सी को थोड़ा सा आराम से खेलना पड़ेगा। They have a good batting lineup और उसके आगे जो है काफी प्लेयर बचे हैं, बट इनको ये समझना पड़ेगा कि इनको बड़ी पारी खेलनी है आज। आज इनको कोई कैमियो खेल के आउट नहीं होना है, तभी जो है एक बड़ी इनिंग खेल पाएंगे।
बिल्कुल।
चले यहाँ पे कट करना चाहती थी, फिर से अनसक्सेसफुल रही, बैट का जो है निचला किनारा लगा और सीधा विकेट कीपर के पैड पे जाके बॉल लगी। तो आराम से खेलिए, आपको करने की जरूरत ही नहीं है यार, आप सिंगल डबल भी लेंगे अभी।
प्रेशर बन रहा है मुझे नहीं पता, मुझे यही समझ नहीं आ रहा कि प्रेशर लेने की ज़रूरत क्या है जब आपकी साथी बैटर रन बना रही है।
हाँ देखिए अच्छी, this is nice.
और ये Cap this is good गई है क्या लाइनिंग गई सीधा और जाके उन्होंने समझाया कैप्सी को कि relax women, relax,
हाँ
कोई बात नहीं,
we can do it, it is very easy. और ये गार्डनर को तो आप थोड़ा सर्वाइव कर सकते हैं।
ओए शॉट है भाई, शॉट है सही में
वाह, पटाखा कहते हैं इसे। पुल किया इस बार कदमों का इस्तेमाल, वर्कड फॉर एलिस कैप्सी।
बिल्कुल। उन्होंने उन्होंने देखिए उन्होंने खराब गेंद को ही चुना, फिर उनको समझागा कि खराब गेंद मिले आप मारिए, लेकिन हर बॉल पे मारने की कोशिश करेंगे तो वो बैक फायर करेगा। देखिए अच्छा कदमों का इस्तेमाल विद द स्पिन खेला, इसीलिए आपने देखा कि डीप मिड विकेट और उस काउ कॉर्नर के बीच से ये छक्का लगाया गया है और इफेक्टिव शॉट है, 69 मीटर्स का छक्का लगाया। फिर से कदमों का इस्तेमाल, फिर से बहुत ही जबरदस्त कनेक्ट कनेक्शन और एक और छक्का।
ये भी चौका है, छक्का है भाई, ये भी छक्का है,
तो जो भी पेप टॉक दिया है यहाँ पे मेग लेनिंग ने, वो यहाँ पर काम आता हुआ, और पांच ओवर में यहाँ पे चवालीस रन बन चुके हैं। अब तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि ये स्कोर 50 अबव जाएगा।
बिल्कुल जाएगा। जिस तरह की बैटिंग चल रही है, I think जब तक कैप्सी इस तरह से हिटिंग कर रही है, लेनिंग स्ट्राइक रोटेट करना ही पसंद करेंगी।
हम्म
वो यहाँ पे कुछ ज़्यादा पावर हिटिंग नहीं करेंगी यहाँ पे। और करंट रन रेट और रिक्वायर्ड रन रेट में डिफरेंस आप खुद ही देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। रिक्वायर्ड रन रेट छः पे पहुँच गया है अब और करंट रन रेट लगभग नौ के करीब जा रहा है, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होता जा रहा है इस समय दिल्ली कैपिटल्स के लिए। मैं तो ये देखना चाहता हूँ कि ये रन चेस कितने ओवर में होता है, क्योंकि मेरे हिसाब से ये रन चेस पंद्रह ओवर से ऊपर नहीं जाएगा। ये ऐसे ही बैटिंग होती रही तो बिल्कुल भी नहीं जाएगा।
और अगर ऐसे ही बैटिंग होती रही तो, तो <laughs> बिल्कुल नहीं जाएगा।
तो मैं इसीलिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस रन चेस को लेके। और जिस तरह से पिछले ओवर की आखिरी दो गेंदों में दो छक्के लगाए हैं, वो भी गार्डनर के खिलाफ, this proves कि बहुत मुश्किल रहने वाला है ये मैच बचा हुआ गुजरात जायंट्स के लिए।
हम्म यस, ये मैच बचा हुआ। और मैं चाहता हूं कि आज एलिस कैप्सी के बैट से मैं 50 देखूं। मेग लेनिंग की हमने 50 देख ली, हमने शेफाली वर्मा की देख ली। आज मैं चाहता हूं कि एलिस कैप्सी जो है यहाँ पे बड़ा पारी खेलें।
ये चौका है, ये चौका है भाई।
और चलिए यहाँ पे एक और खराब गेंदबाजी आते ही आपने जो है यहाँ पर स्नेह राणा ने फुल टॉस दी है, और फुल टॉस वो भी लेग साइड पे, तो आपने और भी काम जो है आसान कर दिया मेग लेनिंग का।
<laughs>
और ये बाउंड्री जो है डीप स्क्वायर लेग की तरफ से जो है गई है चार रन, और वो हिली भी नहीं अपनी क्रीज से फिर।
क्या बोलती है ये तोहफा था बिल्कुल।
हाँ <laughs>
आपने मतलब बोला कि आप भी चाहते कि जल्दी मैच खत्म हो
जब
हाँ हाँ
ये
बैट पे लगी थी मैंने जब भी बोल दिया था आपको कि ये चौका है, क्योंकि बहुत जबरदस्त ये शॉट लगाया गया था।
ओवर की अगली गेंद दाएं हाथ से ओवर द विकेट, इस बार स्वीप किया था
और लेग स्टंप है,
ओए बच गई, आउट है भाई, आउट है,
उसको और अंपायर ने आउट दे दिया क्योंकि पैड पे लगी थी गेंद।
रिव्यू लिया जा सकता है इसमें।
रिव्यू लेने का मौका है लेनिंग के पास।
रिव्यू लेना चाहिए।
ले लो ले लो भाई, ले
बेशक मुझे लगता है
लेग स्टंप
लो यार।
ये अंपायर
मिसिंग लग रही थी ना,
हाँ।
लेग स्टंप मिसिंग लग रहा है मुझे। ये करीबी मामला।
ले लो ले लो। अरे!
She is not taking it no
मेरे ख्याल से एलिस कैप्सी ने बोला कि बिल्कुल प्लम लग रहा है।
तभी तो वापस जा रही है वो।
हाँ एलिस कैप्सी ने ही बोला है। तो
यार ले लेना चाहिए था।
नहीं यार।
लेकिन चलिए चलिए अपना काम कर दिया भाई उन्होंने। और ये भाई साहब ये उन्होंने वो कराई है बिल्कुल आ, आ, सीम वाली डिलीवरी कराई है। मीडियम पेसर बन चुकी थी ये स्पिन तो थी नहीं।
चलिए कैप्टन ने कैप्टन को चलता किया।
बट ये है कि बहुत नाराज़ होंगी अगर बाद में स्क्रीन पे दिखाया गया कि बॉल जो है लेग स्टंप को मिस कर रहा था। बहुत नाराज़ होंगे।
भाई देखिए मेरे हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा ये अंपायर्स कॉल होता बेशक विकेट मिल जाता बट एटलीस्ट सेटिस्फैक्शन होता। अभी ये अगर गलती से मिसिंग होगा तो दिक्कत आएगी। बिल्कुल रिव्यू हम देखेंगे ज़रूर पता चलेगा। रिव्यू तो नहीं लिया गया लेकिन दिल्ली कैपिटल्स का ये दूसरा झटका लग गया है और मेग लैनिंग्स एक बार फिर काफ़ी लंबा टाइम हो गया इनकी बैट से रन बनते हुए देखे हुए।
यस काफ़ी टाइम हो गया यार। अब ये है कि आज आज इनको पांचवा मुकाबला है तो पिछले दो आ, आ, तीसरे मुकाबले में भी कम रन बने थे लेकिन रन्स बन रहे थे 28 30 फिर भी बना के थे लेकिन पिछले और इस मुकाबले में तो बिल्कुल भी रन नहीं बने तो सोचना पड़ेगा कि अब किस तरीके से बल्लेबाजी यहाँ पर आप कर सकते हैं क्योंकि अब क्या है अब बॉलर्स को पता चल रहा है कि अच्छा हम मेग लैनिंग को भी आउट कर सकते हैं अब। <laughs> ये नहीं हो रहा पहले दो मुकाबलों में तो लग ही नहीं रहा था कि कोई बॉलर उनको आउट कर पाएगा।
ये आउट कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मेग लेनिंग को और एलिसा हीली को, इन दो बल्लेबाजों को आउट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है।
बहुत मुश्किल है बहुत मुश्किल होता है भाई।
इस टूर्नामेंट में तो हमने यही देखा है। चलिए जमीमा रॉड्रिगेज आई हैं बल्लेबाजी करने के लिए, उनके लिए पहली गेंद दाएं हाथ से over the wicket, full length की बॉल थी, स्टंप्स में की लाइन में उसको पुश किया ऑन साइड में, गेंद सीधे वाइड डिश लॉन्ग ऑन के पास रन लेने का मौका है और एक रन पूरा भी किया दोनों ही बल्लेबाजों ने। इसी के साथ स्कोर होता हुआ उनचास पे दो, पाँच दशमलव तीन ओवर की समाप्ति के बाद। मेग लेनिंग यार आउट थी, बिल्कुल प्लम्ब आउट थी। चलिए दाएं हाथ से ओवर द विकेट, सीधे हाथ के बल्लेबाज के लिए फुल टॉस बॉल पुल किया है, गेंद सीधे लॉन्ग ऑन खिलाड़ी के पास।
ओए बच गया।
अच्छी बात है कि ज़्यादा जोर नहीं लगा गेंद पे, नहीं तो आउट हो सकती थी। चलिए ओवर की पांचवी गेंद को लेकर तैयार होगी स्नेह राणा, सामने बल्लेबाजी कर, करती हुई दिखेंगी आपको जमाइमा रॉड्रिगेज, जो कि एक गेंद पे अपना खाता खोल पाई है अब तक एक रन बना करके। ओवर की पांचवी गेंद को लेकर तैयार स्नेह राणा, दाएं हाथ से ओवर द विकेट, आगे बढ़ के गेंद को ड्राइव किया है, गेंद सीधे short extra short cover के पास, रन का कोई मौका नहीं, मौका नहीं हो सकता था, लेकिन यहाँ पे तेजी से रन लिया गया था और यहाँ पे स्टंप्स कर दी गई हैं
good fielding आउट हो गई भाई रन आउट हो गई रन आउट है रन आउट है। आउट है भाई आउट है।
ये जमीमा यही करते हैं भाई।
जमीमा रॉड्रिगेज।
जमाइमा पता नहीं क्या कर रही थी उनको इतना रन लेने का क्या वो पड़ा था।
ये ये पहली बार ये पहली बार नहीं होगा अगर यहाँ पे विकेट गिरता है। आपको याद है पिछले मुकाबले में जमीमा ऑलमोस्ट रन आउट करा बैठी थी कैप्सी को ही यहाँ पे, जब वो रिस्की रन लेके सीधे बैट से रनिंग से भाग गई थी और वो बाल बाल वो डाइव लगा के किसी तरह उन्होंने मैनेज कर लिया था।
यस अब तो आउट है ये तो साफ़ आउट है भाई।
ये तो
कहाँ है वो? पिक्चर में भी नज़र नहीं आ रही है भाई।
भाई ख़राब अंपायरिंग।
अंपायरिंग
भाई क्लियर नेक the
क्लियर आउट है ना?
या तो वो क्यों देंगे, मतलब वो हमेशा दे,
नेक नेक डाइस है भाई, चार पाँच फीट आगे है भाई, दूर है वो।
हाँ तब तो आउट दे देना चाहिए।
देखिए इसलिए नहीं दिया क्योंकि अंपायर जब पीछे था और विकेट कीपर देखिए, हाँ इसीलिए गया गया।
अच्छा क्या हाथ से तो नहीं वो छूटी है वो क्या है वो देख रहे हैं क्या? नहीं आउट है आउट है आउट है आउट है भैया आउट है।
वो तो आउट है, हम सबको पता है, लेकिन अंपायर ने ये नहीं देख पाया ना कि जब गेंद हाथ में थी तब लग स्टंप्स की गई थी कि नहीं।
चाहिए
चलिए आउट हो गई है भाई और एलिस कैप्सी को फिर आउट कर दिया जो इतना अच्छा खेल रही थी। फालतू में रन आउट करवा दिया यार आपने।
ये कह रही है मैं फिफ्टी बनाऊँगी।
रॉन्ग रॉन्ग बहुत ही खराब यहाँ पर जो है वो कराई है इन्होंने। रन आउट कराया है।
ये ये rohit sharma है ये, मैं बता रहा हूँ। जमीमा जो है ना, ये वुमेन्स टीम के लिए rohit sharma है।
इतनी पता नहीं किस बात की जल्दी थी यहाँ पे रन लेने की, आपके हाथ में बॉल गई है। रुक जाइए भाई।
बताइए यार, इनफॉर्म बल्लेबाज को वापस भेज दिया,
आउट आउट करवा दिया आपने।
खराब ही हो गया ये दिल्ली की टीम के लिए। इस समय 50 से 3 विकेट के नुकसान पे दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर 5.5 ओवर की समाप्ति के बाद 85 गेंदें बची है, अंठानवे रन बनाना है दिल्ली की टीम को यह मुकाबला जीतने के लिए। रिक्वायर्ड रन रेट है इस समय 6.92 का और बल्लेबाजी करने के लिए आएँगी मैरिजिना कैप। ये भी अच्छी बल्लेबाजी करती हैं, गेंदबाजी भी अच्छी करती हैं ये तो, लेकिन इस समय दिल्ली की टीम मुसीबत में फंसती हुई दिखाई दे, दे रही है यहाँ से।
बिल्कुल, क्योंकि तीन विकेटें अब आउट हो चुकी हैं और वो भी इतने एक ही, आप देखिए इसी ओवर में दो विकेटें गिरी हैं तो प्रेशर और है ज़्यादा अब। भले ही इनके पास बैटिंग है, आप ये खेल सकती है मैरिजन कैप और जमाइमा रॉड्रिगेज आपको मैच जिता सकती हैं, लेकिन एक एक थोड़ा सा मैच अब फंस गया है दिल्ली के लिए। अब संभल कर खेलना पड़ेगा पहले इनको कुछ ओवर के लिए।
दोनों ही बल्लेबाज को।
हाँ स्कोर अभी भी ठीक है, छह ओवर में पचास रन, बिल्कुल ठीक है स्कोर।
जी।
आपको अभी भी सिर्फ सत्तानवे रन चाहिए चौरासी गेंदों में, कुछ मुश्किल नहीं है। मुश्किल है कि आपने तीन विकेटें जो यहाँ पे गवा दी है ना, that's the problem.
स्लो हो जाएगा अब अब मैच स्लो हो जाएगा क्योंकि बैक टू बैक दो विकेट्स गिर गए।
Yes
एक एंड से कैप्सी जिस तरह से रन बना रही थी, खासतौर पे जो दो उन्होंने छक्के लगाए थे पिछले ओवर में, उसके बाद आई वॉज एक्सपेक्टिंग कि ये मुकाबला जो है वो काफ़ी तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ेगा।
बना रहे थे।
बट चलिए फेयर इनफ, बट ये मैं कहूँगा ये पावर प्ले शेयर हो गया। अब अभी तक वन साइडेडली चल रहा था, हम कह रहे थे पैंतालीस पे एक है या पचास पे एक है।
हाँ। यस।
इनफैक्ट तो जो दो हुए थे उसमें भी सेटिस्फाइड थे, बस ये जो तीसरा हो गया ये कहीं ना कहीं शेयर हो गया अब।
हम्म। शेयर हो गया।
और अब मैच इज ऑन.
हम्म।
यहाँ पे आप जमीमा का विकेट और ले लीजिए, Gujarat Giants can be in the match.
बिल्कुल, यहाँ पे एक विकेट और आपको चाहिए अगले एक दो ओवर में और आ, मैच फंस जाएगा राज। और अगर ये मैच फंस गया तो हमें शायद ये भी देखने को मिल सकता है कि दिल्ली शायद क्रम्बल कर जाए, क्योंकि जब प्रेशर ज़्यादा होता है, रन्स नहीं बन रहे होते हैं, तो अच्छे से अच्छा प्लेयर जो है क्रम्बल कर जाता है। तो आपको यही चीज़ करनी है कि अगले कम से कम पाँच ओवर तक you don't need a wicket, अगर दिल्ली अगर अपने आप से खेल कहना चाहेगी। और हर बॉल पे आप जो है स्ट्राइक जरूर रोटेट करते रहें, ये सबसे बड़ी आपकी वो है, क्योंकि करंट रन रेट बिल्कुल सब ठीक है, साढ़े आठ हो चुका है और सात का आपको चाहिए, तो रनों की कमी नहीं है आपके पास, आपको बस विकटें बचानी है इस टाइम।
चलिए देखते हैं कर पाएँगे कि नहीं। पहली गेंद जाके पैड पे लगी है, रन नहीं मिलेगा। स्कोर अभी भी इक्यावन है, तीन विकेट के नुकसान पे। और तैयार नहीं थी भागने के लिए कैप्सी, ये बस आ, क्योंकि उनको क्रॉस कर गई तो उन्होंने भाग लिया, अदरवाइज ये सुसाइड था।
हम्म। तो यार आप मतलब लिटरली यार मतलब जमाइमा रोड्रिगेज देख ही नहीं रही है उनको। उनको सिर्फ़ भागने की पड़ी हुई है कि भागूँगी मैं। <laughs>
ऑन साइड में खेला है इस गेंद को, एक बार फिर मिड विकेट पे फील कर लिया जाएगा। स्कोर अभी भी इक्यावन है, तीन विकेट के नुकसान पे। एक साइलेंस हो गया होगा दिल्ली कैपिटल्स फैंस की तरफ से, क्योंकि वो जानते हैं ये पेयर आखिरी पेयर हो सकता है कहीं ना कहीं दिल्ली कैपिटल्स के लिए।
यस
इसके बाद आने वाले बैटर्स में काबिलियत ज़रूर है, बट आठ नौ दस रन अगर रिक्वायर्ड रन रेट हो जाएगा तो फिर it is difficult for them to chase.
बिल्कुल।
Fine leg third man point पे फील्डर लगाया गया, एक्स्ट्रा कवर की तरफ इस गेंद को खेला है, एक रन मिल जाएगा, स्कोर हो जाएगा तीन बॉल्स के बाद अब बावन तीन विकेट के नुकसान पे। राज भाई क्या लग रहा है यहाँ से?
<clears throat> जी। यार मुश्किल हो जाएगा अगर दिल्ली की टीम के लिए अगर यहाँ से कोई और विकेट गिरता है तो, लेकिन मुझे लगता नहीं, दोनों खिलाड़ी अच्छी तरीके से बल्लेबाजी करना जानती हैं, तो हो सकता है यहाँ से अच्छे तरीके से मैच बचा के वो आगे चलती हुई जाएं। यहाँ पे ओवर में अभी भी तीन गेंदें आना बाकी हैं। ये ओवर सातवां ओवर चल रहा है और अभी तक बावन रन हुए हैं और तीन विकेटें गंवा चुकी है दिल्ली की टीम। जमाइमा रॉड्रिग्स होंगी स्ट्राइक पे, उसके लिए अगली गेंद किम गार्थ की दाएं हाथ से over the wicket. Off stump के बाहर की गेंद थी, उसको पुश किया बैकवर्ड पॉइंट के पास और रन भाग गई तेजी से। तो यहाँ पे भी एक टाइट रन लिया गया जमाइमा रॉड्रिगेज की तरफ से।
हम्म।
स्कोर जाएगा तिरपन तीन विकेट के नुकसान पे छः दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद अस्सी गेंदे पंचानवे रन चाहिए दिल्ली की टीम को ये मुकाबला जीतने के लिए।
बहुत।
चलिए तो ओवर की पाँच चौ पांचवी गेंद को लेके अब तैयार होंगी गेंदबाज किम गार्थ, अपना थर्ड ओवर डालने आई है और ग्यारह रन दे करके कोई सफलता उनको नहीं मिली अब तक। इस बार आउट हो जाएंगी जमाइमा रॉड्रिगेज।
ओए आउट हो गई भाई।
ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, उस पर कट करना चाहती थी लेकिन बल्ले का बाहरी किनारा लेकर के गेंद सीधा विकेट कीपर के ग्लव्स में।
मतलब एलिस कैप्सी को भी आउट करा और खुद भी कुछ नहीं किया।
अब मुश्किल हो जाएगा दिल्ली की टीम के लिए।
अब मुश्किल हो जाएगा बिल्कुल। अब सारे का सारा जो दारमदार है वो रहेगा। बैटर है अभी भी जेस जॉनसन है उनके पास कोई बात नहीं लेकिन आ, वही है ना अब एक विकेट और गिरेगा तो then you are out. Jess Jonassen ही आपकी आखिरी वो है बैटर जो आपको कुछ करके दे सकती हैं।
हम्म,
लेकिन ये खराब है भाई बैटिंग भी इन्होंने खराब किया आज।
आज सुरेश रैना से एक क्वेश्चन किया गया, पिछली नॉक उन्होंने जो लेजेंड्स लीग में खेली,
जी
हम्म।
उसके बाद उनसे पूछा गया कि everyone wants you back in the IPL after your performance tonight in Legends League cricket league.
हम्म।
Suresh Raina ने बड़ा फनी सा जवाब दिया, उन्होंने कहा I am Suresh Raina not Shahid Afridi, I have taken retirement. <laughs> तो, तो क्योंकि शाहिद आफरीदी ने तीन बार रिटायरमेंट वापस ली, राइट?
यस
तीन बार या चार बार उन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस करके फिर कहा नहीं मैं और खेलूंगा, अभी भी खेल ही रहे हैं, तो सही है भाई।
और अभी भी पीएसएल में खेलते हैं।
लेकिन यार ये, ये इनकी उनकी फिटनेस भी बताता है यार कि फिटनेस पे कितना काम करते हैं वो।
रैना।
अरे रायना नहीं यार, शाहिद अफरीदी की बात कर रहा हूँ, जो थर्टी सेवन थर्टी एट के होके भी अगर खेल रहे हैं तो मतलब स्टेमिना तो है ना, फिर फिटनेस में तो काम करते हैं इसका मतलब।
हम्म। पीएसएल खेल रहे हैं ना मतलब।
अरे तो भाई क्रिकेट खेलना तो है, पीएसएल खेल रहे हो आप, खेल के दिखा दीजिए थर्टी एट ईयर्स में, यहाँ पे यहीं पे यहीं पे क्रिकेट खेल लीजिए, मैं तो पीएसएल की भी बात नहीं कर रहा, बट वो चाहिए होता है, स्टेमिना चाहिए होता है, मैं ये कह रहा हूँ थर्टी सेवन थर्टी एट में।
ठीक है, मैं खेल के दिखा दूंगा। ठीक है। दाएं हाथ से over the wicket, full length की बॉल थी ऑफ स्टंप पे, उसको ड्राइव किया गेंद सीधे मिड ऑन के खिलाड़ी के पास, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी बावन, चार विकेट के नुकसान पे। और यहाँ पे ओवर की हो चुकी है समाप्ति और सातों ओवर ख़त्म हुआ ये, और इस समय बावन है दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर। आने वाली बल्लेबाज होंगी तानिया भाटिया, अरुंधति रेड्डी, राधा यादव, शिखा पांडे, पूनम यादव। अगर दिल्ली के फैंस हो आप तो आप चाहेंगे कि यहाँ तक बात ना पहुँचे कि टेल एंडर्स को आके बल्लेबाजी करनी पड़े, लेकिन यार जमाइमा रॉड्रिगेज के लिए क्या दिन खराब है।
हाँ,
आपने एक, एक अच्छी बल्लेबाज को आउट करवाया, फिर उस, उसके बाद आप खुद भी आउट होकर चली गई।
खुद भी आउट हो गई सही में, काफी खराब दिन रहा।
यही प्लेयर था जो पिछले मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स को आई थिंक जीत की तरफ ले गया था।
हम्म हम्म
19 ओवर्स में जाके 20वें ओवर में इनफैक्ट मुकाबला जीती थी दिल्ली की टीम। तो अब ये आखिरी उम्मीद है जस जॉनसन और मैरिजन कैप, ये दोनों अगर टिक जाते हैं तो कहीं ना कहीं एक पार्टनरशिप बिल्डअप की तरफ देखेंगे। और ये बिल्कुल वही कहानी हो गई जो गुजरात जायंट्स के साथ थी। अगर आप देखें तो जिस तरह उन्होंने मुकाबला खेला था, गुजरात जायंट्स ने अभी जो पार्टनरशिप बिल्डअप की थी उसी तरह की पार्टनरशिप की यहाँ पे ज़रूरत नज़र आ रही है।
हाँ हाँ। हम्म
आठवें ओवर की शुरुआत, पहली गेंद बॉलर की तरफ वापस खेली गई, रन नहीं मिलेगा। स्कोर अभी भी बावन है, चार विकेट के नुकसान पे। आसान नहीं होने वाला है बिकॉज यहाँ से आप जानते हैं कि ये लास्ट प्लेयर है जो रन्स बना सकता है, तो आप रुक के खेलेंगे।
बिल्कुल रुक के खेलेंगे। और अब रिक्वायर्ड रेट भी जो है वो ऊपर चला गया। करंट रन रेट की बात करें तो करंट रन रेट है सात दशमलव दो तीन और रिक्वायर्ड रेट है सात दशमलव पाँच शून्य। तो भैया अब जो है इन दोनों बल्लेबाजों को काफ़ी सोच समझ कर बैटिंग करनी पड़ेगी। और ये खराब शॉट था, नथिंग शॉट था ये तो बिल्कुल। आ, आपने ठीक से मतलब टच ही नहीं किया बॉल को, इसीलिए जो है आप आउट हो गए। और अच्छा कैच भी लिया विकेट कीपर ने। तो चलिए अभी देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। जेस जॉनसन इस बॉल को जो है आ, फेस करेंगी। <laughs> और इस बार देखिए अब आप अगर देखें तो दो ऑस्ट्रेलियन खेल रहे हैं, एक साउथ अफ्रीकन बैटिंग में, मतलब ऐसे है। और इतना ज़बरदस्त हमें देखने को मिला है कि कॉम्पिटिटिव प्लेयर्स रहे हैं ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका के, तो मज़ा आएगा देखने में।
चौथी गेंद दाएं हाथ से राउंड द विकेट, फॉरवर्ड आके गेंद को ड्राइव किया, गेंद सीधे शॉर्ट कवर पे, वहां की सिंगल ले लिया जाएगा। फील्डर था उसके बावजूद। चौवन पे चार, सात दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर होता हुआ। वापस आएंगे स्ट्राइक पे जेस जॉनसन, जो दो गेंदों पे अभी तक अपना खाता नहीं खोल पाई है। दाएं हाथ दाएं हाथ से ओवर द विकेट, इस बार पुल किया है गेंद सीधे डीप मिड विकेट पे, वहाँ पे खिलाड़ी मौजूद है इसलिए एक ही रन मिला। यहाँ पे स्कोर हो जाएगा पचपन चार विकेट के नुकसान पे सात दशमलव पाँच ओवर की समाप्ति के बाद। अब स्ट्राइक पे आ जाएंगी मैरिजना कैप।
तो left and right in combination fielding को तंग करता हुआ, जब क्या जॉनसन स्ट्राइक पे आ रही है, यहाँ पे बॉल बैट पे लगी है,
आउट है।
ओए!
अपील है यहाँ पे, नहीं नहीं हाइट है।
हाई हाइट हाइट का वो पड़ेगा।
डॉट बॉल के साथ ओवर की समाप्ति हो जाएगी। पचपन पे चार है स्कोर नौ ओवर की समाप्ति के बाद, और बैक टू बैक दो ओवर्स में विकेट गिरने से डीसी की टीम वापस अब जो है बैकफुट पे आ गई है।
हम्म, बिल्कुल। अब मज़ा आएगा देखने में कि ये दोनों जो बल्लेबाज हैं ये किस तरीके से आ, जो है आंसर देती हैं। और हमने देखा है जेस जॉनसन को वो टाइम लेती हैं, कम से कम आठ से दस बॉलें लेती हैं अपने रिदम में आने के लिए। तो यहाँ पे आपके पास प्रेशर यही है कि आप जेस जॉनसन पे जितना प्रेशर जल्दी बना सके उतना अच्छा है, क्योंकि अगर कोई छटपटा के कोई बड़ा शॉट खेलने की कोशिश करी तो वो आउट हो सकती है। मेरिजन कैप वो चीज़ नहीं करेंगी, वो आराम से खेलेंगी। आपके पास यही मौका है कि आप विकेट लीजिए यहाँ पर जेस जॉनसन को। और मैं कह रहा हूँ कि आप चौथा ओवर कराइए किम गार्थ का, जिस तरीके से उन्होंने बॉलिंग डाली है कोई विकेट ला के दे सकती है आपको। जैसे मेरिजन कैप ने उस दिन चार ओवर करा लिए थे, कराइए आप किम गार्थ से। अगर आप विकेट लेने में कामयाब रही तो आपके लिए सक्सेस है पूरा।
और सबसे बड़ी बात ये होगी विकेट मिले ना मिले, जो रिक्वायर्ड रन रेट है उसको आप नौ के आसपास ले जाने में कामयाब हो जाएंगे, और वहाँ पे दिल्ली की टीम को मेहनत करनी पड़ेगी, मशक्क़त करनी पड़ेगी उस रन रेट को वापस लाने के लिए।
हम्म यस लाने के लिए।
तो ये प्लस पॉइंट होने वाला है। और क्योंकि अभी उन्होंने रोका हुआ है तो I don't think यहाँ पे अब कोई चेंजेस करने की ज़रूरत है। नौ ओवर के बाद स्कोर पचपन, चार विकेट के नुकसान पे। मानसी जोशी को गेंदबाजी थमाई गई है। छः ओवर्स छः मैचेस में उन्होंने चार विकेट निकाले हैं। अच्छी गेंदबाज है, तेज़ गति की गेंदबाज है। नवे ओवर की शुरुआत होने जा रही है। आठ में पचपन, right arm over the wicket, पहली गेंद मिडिल और लेग स्टंप पे गेंद फ्लिक किया था उस गेंद को डीप मिड विकेट की तरफ जाएगी, एक सिंगल मिलेगा। स्कोर हो जाएगा छप्पन, चार विकेट के नुकसान पे। बड़ा कैचेस में अगर हम बात करें तो एलिसा पेरी के बहुत सारे कैचेस अब तक हमने देखे हैं। और जमीमा रॉड्रिक्स का कैच था पिछले मुकाबले में हमने देखा था गुजरात के लिए ही खेलते हुए, जो एक कैच और एक रन आउट किया था हरलीन देओल ने, वो भी काफ़ी शानदार रहा था।
यस बहुत शानदार था,
Mumbai Indians की तरफ से ये कैच बिल्कुल जो कैच पकड़ा गया था मैथ्यूज़ की तरफ से, बिल्कुल वैसा कैच था।
बहुत अच्छा था।
आपको याद है कपिल देव ने एक रनिंग कैच पकड़ा था, बिल्कुल सिमिलर कैच ये टैली हो पाया था ये,
हाँ यस यस हाँ बिल्कुल अच्छा कैच था यार, ये वाला भी बहुत अच्छा कैच था, क्योंकि बहुत मुश्किल होते हैं ऐसे कैच पकड़ने के लिए। आपकी आपको पीछे पीछे जाके जो है आपको कैच करना पड़ता है, बहुत मुश्किल होता है।
और वो भी जब आप उल्टा जा रहे हो, पीछे जा रहे हो,
और अगर आप पकड़ लेते हैं तो it's like मतलब वो आपका बेस्ट एफर्ट है इस पूरा फील्ड में उस कैच को पकड़ना।
बिल्कुल।
और ओरिजिनल डिसीज़न जो पिछले दिया था वो not आउट था।
है है हाइट है।
यहाँ पे क्या हाइट हो सकती है? हाँ जी हाँ हाइट ही थी, बिल्कुल हाइट थी और विकेट्स को मिस कर लिया था।
हाँ हाँ विकेट्स मिसिंग है।
तो अच्छा डिसीज़न ये था कि डीआरएस के लिए नहीं गए थे। अब तैयार है ये खराब बॉल यहाँ पे कि आउटसाइड लेग आपने कराई और उसको जो है आ, आ, बिल्कुल ढकेल दिया।
चौका।
क्या बिल्कुल दिशा बैट से लगी गई थी और चौका मिल जाएगा यहाँ पे।
सिर्फ़ दिशा दी थी गेंद को।
तो मच नीडेड बाउंड्री है ये, क्योंकि इसी चौके के साथ आपका जो करंट रन रेट है वो पहुँच चुका है सात दशमलव एक आठ की तरफ़। बिल्कुल आराम से खेलना चाह रहे थे, उनको पता था कि अगर मैंने दिशा दे दी तो विकेट कीपर नहीं पकड़ पाएगा और वही चीज़ हुई है यहाँ पर।
जस्ट बैट को उन्होंने फ्लिक किया और क्योंकि फाइन लेग पे कोई फील्डर मौजूद नहीं था तो वहाँ पे आसानी से इस चौके को ग्रैब करने में कामयाब हो गए।
हम्म,
इकसठ पे चार है स्कोर, तीन गेंदें अब तक इस ओवर में हुई हैं। चौथी गेंद ओवर फुल लेंथ की एक बार फिर वापस बॉलर की तरफ़ खेली गई। रन नहीं मिलेगा, स्कोर अभी भी चार बॉल्स के बाद इकसठ, चार विकेट के नुकसान पे। यहाँ से अब आपको हर ओवर में सात रन मिनिमम बनाने हैं। अगर आप सात रन बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो it will be a moment जहाँ पे कहीं ना कहीं आप प्रेशर वापस डाल सकते हैं गुजरात जायंट्स के ऊपर।
बनाना ही बनाना है गुजरात के ऊपर।
अदरवाइज़ ये रन रेट किसी भी तरीके से मेरे हिसाब से नौ तक नहीं जाना चाहिए, वरना आप मैच हार जाएँगे।
बिल्कुल हार जाएँगे। करंट रन रेट सात दशमलव शून्य चार का है और रिक्वायर्ड सात दशमलव छः आठ का है, तो आपको एक और अच्छा शॉट यहाँ पे चाहिए। फिर से लेग साइड पे ये वाइड है
आप खराब
और ये क्या है?
और खराब विकेट कीपिंग यहाँ पर चौके की तरफ़ ये बॉल जा रही है, चौका मिल भी जाएगा तो
चौका भी है भाई। <clears throat>
पाँच रन फ्री में।
पाँच रन मिल जाएँगे आपको इस आ, फ्री में। और ये विकेट कीपिंग शायद सुषमा वर्मा करती है, सुषमा वर्मा विकेट कीपर है, यस।
हम्म।
तो ये खराब जो है विकेट कीपिंग है यहाँ पे। ये ये बॉल काफी आसानी से पकड़ा जाना चाहिए था।
बिल्कुल देखिए एक तो ख़राब बॉल की गई, ऊपर से फिर आपको चार रन और मिल गए तो प्रेशर रिलीज़ हो गया।
हाँ और क्या, आप आपको जो रन चाहिए थे उससे दो रन एक्स्ट्रा इस मतलब और भी ज्यादा रन मिल गए यार।
और ज़्यादा ही आ गए भाई।
पाँच चार ग्यारह रन आ गए,
ग्यारह रन इस ओवर से आ चुके हैं और अभी भी more over the best thing is कि दो गेंदें और आनी बाकी हैं। तो अगर इन दो गेंदों में मिनिमम एक एक भी आ जाता है तो पैसा वसूल डबल आ गए भाई।
बाकी है एक एक भी आ जाता है। यस
सात की रिक्वायर्ड रन रेट है, अपने चौदह बना लेंगे यहाँ पे।
बिल्कुल। हम्म।
पांचवी गेंद right arm over the wicket एक बार फिर लेग स्टंप पे गेंद पुल कर दिया है, हवा में गेंद फील्डर उसके
ओहो
आओ ओए शॉट है
नीचे नहीं है। बहुत अच्छा कैलकुलेटेड शॉट चौका मिल जाएगा वहाँ, कोई फील्डर नहीं थी। काउ कॉर्नर और डी और लॉन्ग ऑन की तरफ़ ये शॉट लगाया गया था। लीजिए भाई, पंद्रह हो गए।
बिल्कुल। पंद्रह हो चुके हैं और यार काफी लोग हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हैं। प्रदीप कुमार वो कह रहे हैं क्या धोनी की तरह मिताली राज को भी women ipl में खेलना चाहिए था आ, जिससे युवा वुमेन टीम को फायदा मिले?
खेलना तो चाहिए था।
बिल्कुल खेलना चाहिए था, आप खेल सकती थी।
हम्म
और मैं कह रहा हूँ कि गुजरात की जो कोच है ना, हेड कोच रेचल हेन्स, जो ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेटर है, उनको भी खेलना चाहिए था।
हम्म हम्म
अभी इतना उनका टाइम नहीं गया कि वो खेल नहीं सकती थी, वो खेल सकती थी, बट चलिए उन्होंने ये लिया प्लान कि वो नहीं खेलना चाहती।
वही
आखिरी बॉल इस ओवर की, फिर से अच्छा शॉट लेकिन straight down to the ground खेला, एक रन लेने में कामयाब रहेंगी बल्लेबाज। तो 16 रन आए इस ओवर में और जो भी प्रेशर क्रिएट किया था ना वो प्रेशर जा चुका है।
बिल्कुल।
अब प्रेशर जो है काफी जो है खत्म हो चुका है। पीजी गेमर हमारे साथ यहाँ पे है, सप्तम हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और चलिए यहाँ पे टाइम आउट ले लिया गया, स्कोर हो चुका है इकहत्तर पे चार, नौ ओवरों के बाद। सुनील कुमार वो कह रहे हैं कि आज का मैच जो है गुजरात की टीम जीतेगी। भाई आ, फैंस गयो है दिल्ली या नहीं भाई, अभी तो नहीं गया। और तुपेंद्र कुमार कह रहे हैं finally Gujarat win the match. चलिए देखते हैं, अभी तो मैच चल रहा है।
मैच बाकी है और दिल्ली अच्छे पोजीशन पे इस समय।
आप यहाँ पे देखिए, बिल्कुल, और राज यहाँ पे इतने सारे प्रेडिक्शंस आ रहे हैं यार, तो अगर आपको प्रेडिक्शन से कुछ जीतना भी है तो आप हमारे जो हैं जो स्पॉन्सर हैं वहां पर जाकर चेकआउट कीजिए।
हम्म।
मोस्ट प्ले जो हमारे स्पॉन्सर हैं, आप उस उस प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी प्रेडिक्शंस के दम पर बहुत सारे जो है इनाम जीत सकते हैं। तो आप पिंड कमेंट में एक लिंक देख रहे होंगे जो कि लिंक है मोस्ट प्ले का, वहां पे जाके क्लिक कीजिए, वहां पे जाके रजिस्टर कीजिए और अपने प्रेडिक्शंस के दम पे आप जो है बहुत सारे इनाम जो है जीत सकते हैं। आप पाँच सौ रुपये का डिपॉजिट करके पंद्रह सौ का जो है बोनस ले सकते हैं।
क्या बात।
तो यार इससे बढ़िया और क्या चीज़ है, वो तो मिलेगा ही मिलेगा, और भी ज़्यादा जो है इनाम आपको जीतने के लिए मिल सकता है। तो जाइए चेकआउट कीजिए मोस्ट प्ले को, जो कि इस पिंड कमेंट में आपको जिसका लिंक दे रखा है।
लेजेंड्स लीग अभी भी नोटिस किया मैंने, कौन कौन हमारे व्यूअर्स लेजेंड्स लीग को फॉलो करते हैं ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
हाँ जी,
मैं सोच रहा हूँ क्या फॉर्मेट बनाया है, तीन टीमें आपस में खेल रही हैं, नम तीन टीमें आपस में खेल रही हैं।
क्या फॉर्मेट में बताइए। हम्म, तीन ही टीमें हैं बस। अच्छा,
Number one team is qualifying for the finals और नंबर टू और थ्री सेमीफाइनल्स खेल रही हैं।
हम्म,
भाई तो तीनों टीमें क्वालिफाई हो रही है तो टूर्नामेंट क्यों करा रहे हो?
सेमीफाइनल खेलेंगे।
<laughs> सीधा सीधा एक एक मैच खिला के ख़त्म करो।
मेरे ख्याल से इससे पहले तो ज्यादा टीमें थी ना, इंग्लैंड भी था और सब भी था, अब नहीं है ना।
अब नहीं है। अब उन्होंने क्या किया है, वर्ल्ड इलेवन एक अलग बना दी जहाँ पे वर्ल्ड के सारे प्लेयर, सारी टीम से मिला के प्लेयर हैं। एक एशिया इलेवन है जहाँ पे इंडिया को छोड़ के बाकी बांग्लादेश, श्रीलंका और जो टीम्स हैं वो मिला के, और इंडिया की एक अलग टीम है।
यस, हम्म, समझ गया समझ गया।
तो इंडिया की टीम सबसे ज़्यादा फ्लॉप नज़र आई है इस टूर्नामेंट में।
अच्छा।
हालांकि गौतम गंभीर ताबड़तोड़ परफॉर्मेंस करते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको बता दूं सबसे ज़्यादा रन्स हैं, तीन मैचेस में एक सौ तिरासी रन उन्होंने बनाए हैं।
क्या बात है,
उथप्पा चार मैचेस में 122 रन। पिछले राज भाई कह रहे हैं मत बोलो तुम उथप्पा के बारे में, पसंद नहीं आया इनको। चार मैचेस कल पिछले मुकाबले में अट्ठासी रन बनाए उनतालीस गेंदों में रॉबिन उथप्पा ने, तो बड़ा इंटरेस्टिंग है देखना।
नहीं, अच्छे प्लेयर थे यार, जब इन्होंने इंडिया के लिए डेब्यू भी किया था ना तो काफ़ी प्रॉमिसिंग करियर लग रहा था इनका। इन्होंने परफॉर्म भी किया बट उतना बड़ा करियर रहा नहीं फॉर इंडिया। आईपीएल में उन्होंने बहुत कुछ खेला बट फॉर इंडिया वो ज़्यादा कर सकते थे अपनी टीम के लिए, वो किया नहीं उन्होंने। लेकिन
और स्पोर्ट्स जगत से एक खबर और है, साउथ अफ्रीका वेस्ट इंडीज़ का जो मैच है वो अबेंडेंड हो गया बिना बॉल खेले।
बारिश चलो
येस, नॉन स्टॉप रेन चलती रही चलती रही चलती रही चलती रही और मैच अबेंडन हो गया।
चलती ही रही।
तो
भैया छियासठ पे सतहत्तर की ज़रूरत है दिल्ली कैपिटल्स को, और भले ही चार विकेट आउट हो गए लेकिन अभी भी गेम जो है वो दिल्ली के हाथ में ही है, क्योंकि ज़्यादा रन्स नहीं बनाने।
ये न्यूज़ है।
स्नेह राणा जो है अपना दूसरा ओवर लेके यहाँ पर तैयार हैं, फेस करेंगे यहाँ पर मेरिजन कैप और अच्छी बॉल ब्लॉक होल में कराई गई बॉल थी, उसको डग करने में जो है आ, बिल्कुल जो है सफल हुई यहाँ पर मेरिजन कैप। और देख सकते हैं कि चार फील्डर जो आपने बाहर ले रखे हैं, क्या झटका लगा भाई।
आरसीबी के लिए झटका लगा आपने देखा? Will caps जो उनके गेंदबाज थे जिनको टीम में लिया गया था, वो चोट के कारण तो इस आईपीएल टूर्नामेंट से बाहर हो गए।
हम्म
फिलहाल दूसरी गेंद कट की गई, डीप पॉइंट की तरफ चौका मिल जाएगा। रिदम वापस आता हुआ एक ही ओवर के बाद पिछहत्तर हो गया स्कोर, चार विकेट के नुकसान पे।
बिल्कुल
करंट रन रेट अब नौ के पास पहुंच गई है और रिक्वायर्ड रन रेट अब सात से भी नीचे नजर आ रही है।
बिल्कुल, और ये काफ़ी अच्छा शॉट था यार। आप ये देखिए कि आपने फिर से जो है मीडियम पेस कराने की कोशिश की, लेकिन बॉल का वेट किया और कट किया उस बॉल को और सीधा पॉइंट दिशा में जो है ये चौका गया है। चौथी बॉल के लिए तीसरी बॉल के लिए तैयार है, फुल टॉस और खेला है डाउन द ग्राउंड, लेकिन एक ही रन मिल जाएगा और स्कोर हो जाएगा छिहत्तर या पिचहत्तर हो जाएगा, पिचहत्तर नहीं छिहत्तर हो जाएगा स्कोर, चार विकेट के नुकसान पे।
मुंबई के लिए भी झटका लगा, झाय रिचर्डसन तो आईपीएल टूर्नामेंट से बाहर हो गए।
क्या झटका, कौन?
झाय रिचर्डसन, यस यस, वो भी खेलते हुए नजर नहीं आएंगे।
जाय रिचर्डसन बाहर हो गए हैं, चलो अच्छी बात है।
स्टोक्स के लिए सी एस के कॉन्फिडेंट है कि वो अवेलेबल रहने वाले हैं पूरे सीज़न के लिए और रहना पड़ेगा उनको अगर कैप्टनसी चाहिए सी एस के की तो क्रिटिकल प्लेयर होंगे।
यार कहिए तो रहना पड़ेगा। बेन स्टोक्स आपके सबसे क्रिटिकल प्लेयर होंगे।
बहुत अच्छी बात थी ये, मैं कहूँगा एक्सपीरियंस, डिपेंडेबिलिटी, और अभी चार चार साल उनके हैं करियर के, अभी कहीं नहीं गए, चार पाँच साल।
हाँ अरे बहुत हैं अभी, बहुत है। चलिए यहाँ पे स्नेह राणा की चौथी डिलीवरी उसको खेला है जिस जॉनसन ने डीप मिड विकेट की तरफ और एक रन लेने में कामयाब रहेंगे वो और स्कोर हो जाएगा सतहत्तर, चार विकेट के नुकसान पे। कोई बात नहीं यार, अगर जाय रिचर्डसन नहीं भी खेल रहे हैं तो ज़रूर कुछ ना कुछ बॉलर ज़रूर होंगे यार। आपके पास जोफ्रा आर्चर है, उनके पास देखते हैं उनके बाद और कौन जो है आ, उस जगह को संभालता है। चार फील्डर आपने बाहर ले रखे हैं, long off, long on, deep mid wicket और deep square leg for Marizanne Kapp. लेकिन आप बॉल उनकी तरह नहीं करा रहे, नो बॉल, ये शायद नो बॉल हो सकती है, ये नो बॉल हो सकती है क्या, चेक करेंगे?
ये तो नो होनी चाहिए, ये तो नो होगी भाई, ले लो रिव्यू ले लो, ये तो नो है,
चलिए नो बॉल नहीं दी गई और वो उन्होंने चेक भी नहीं किया, वो चेक भी नहीं कराने के लिए जा रहे हैं। ये नो बॉल थी यार, लग रहा था, ये काफ़ी लग रही थी नो बॉल।
नो बॉल थी यार, क्लियर नो बॉल थी। इकसठ बॉल्स पे इकहत्तर रन चाहिए। काफ़ी नाखुश हैं बैटर, अंत तक देखती रही कि शायद अब नो देंगे, शायद अब नो देंगे, बट नहीं दी गई है। चलिए कोई बात नहीं, इस ओवर में भी छह रन आ चुके हैं। Required run rate is done, extra cover खाली है, ऑफ स्टंप के बाहर बॉल करने की हिम्मत मत कीजिएगा क्योंकि अगली बॉल पे भी चौका आ जाएगा अगर आप ऑफ स्टंप के बाहर टारगेट करने वाली हैं। आखिरी गेंद है इस ओवर की, डॉट के साथ ख़त्म करना होगा स्नेह राणा को। बहुत अच्छी गेंद, यॉर्कर लेंथ की थी, मिडिल और लेग स्टंप पे सीधे बैट से ड्राइव की गई, लॉन्ग ऑन की तरफ सिंगल मिलेगा, ओवर की समाप्ति हो जाएगी। और दस ओवर्स में अठहत्तर है स्कोर, चार विकेट के नुकसान पे। How does it look like?
हाँ ठीक है, बिल्कुल सही जा रहा है दिल्ली के हिसाब से। साठ बॉलों पे सत्तर रन चाहिए, कुछ ज़्यादा कुछ बड़ी चीज़ें करने की यहाँ पे ज़रूरत है नहीं। ज़रा सिंगल डबल लेते रहे हर एक ओवर में, मेरे को लग रहा है एक चौका तो आ ही जाएगा, और अगर वो एक चौका आ जाएगा तो you don't need to do anything.
आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ एक चौका लेना, उसके बाद सिंगल डबल्स लेते रहिए, आपका काम जो है हो जाएगा यहाँ पर।
तो किस तरह का आप परफॉर्मेंस देख रहे हैं? अगर हम सनराइजर्स हैदराबाद की बात करें तो मार्करम को इस साल कैप्टन बनाया उन्होंने, दिल्ली ने डेविड वार्नर को कैप्टन बनाया है।
हम्म यस या मार्क्रम मेरे को लग रहा है, मैं चलिए डेविड वार्नर का हमें पता है कि वो एज अ कप्तान कैसा है, कैसे हैं।
क्या लगता है आपको क्या कहाँ टीम रख पाएगी?
मैं मार्क्रम का देखना चाहता हूँ कि मार्क्रम एज अ कैप्टन कैसे लीड करेंगे सनराइजर्स हैदराबाद को और कितनी फ्रीडम दी जाएगी उनको वो लीड करने के लिए, क्योंकि मैनेजमेंट हमने देखा है हैदराबाद का बहुत पोक करता है। अगर वो पोक करता रहेगा तो मार्क्रम भी फेल हो जाएंगे, तब आप कप्तानी को कुछ नहीं कहेंगे, तब आप मैनेजमेंट की गलती मानेंगे कि क्यों आप इतना पोक कर रहे हैं उनको। अगर आप उनको कैप्टनसी करने दीजिए ना, और अगर आपको ये पोक करके इंडियन कोई कैप्टन बनाना है तो पहले इंडियन को बना दीजिए ना, फिर आप ये चोचलेबाजी ना कीजिए।
कहा जा सकता है? फिर है नहीं ना आपके पास कोई। और दिक्कत यह है कि भुवनेश्वर कुमार को कैप्टनसी की बात की जा रही थी, लेकिन वो अब एज फैक्टर भी हो गया है।
यस
फिर दिक्कत ये है कि पेस बॉलर हैं तो और इंजरी से वापस आ रहे हैं, तो खुदा ना खास्ता अगर इंजरी बीच में हो गई तो फिर आपको मजबूरन एक और कैप्टन देखना पड़ेगा।
कैप्टन
तो इसीलिए लॉन्ग टर्म के लिए मार्करम इस समय अपने करियर की बेस्ट फॉर्म में है।
हम्म
साउथ अफ्रीका के अभी रिसेंटली कैप्टन बने हैं और तकड़ी फॉर्म में नज़र आ रहे हैं।
हम्म यस
सेंचुरीज भी बैक टू बैक उन्होंने लगाई थी, तो it was a good decision to go for Markram. But इस बार पहली गेंद थी full short short pitch delivery, back foot पे जाके लॉन्ग ऑफ की तरफ धकेला है, एक रन मिल जाएगा, स्कोर हो जाएगा 79, चार विकेट के नुकसान पे। उल्टी गिनती शुरू हो गई अब यहाँ से। 59 बॉल्स 69 रन,
सिक्सटी नाइन बहुत आराम, बहुत आराम से बनेगा यार। मैं वही तो कह रहा हूँ ना कि आपको साथ बिल्कुल, और आपको सिर्फ एक बाउंड्री चाहिए, सिर्फ।
छः सात ओवर का चेज है ये मैक्सिमम, या आठ ओवर का maximum.
मैं ये भी नहीं कह रहा कि दो लगाओ तीन लगाओ, नहीं, एक बाउंड्री, उसके बाद आप सिंगल डबल लीजिए और खत्म है आपके लिए over.
Without a boundary we will also work, but boundary एक टारगेट करनी पड़ेगी और वो आ रही है आराम से, कट कर दिया इस बार, बच गई यहाँ पे फील्डर के बहुत ज़्यादा करीब गिरी शॉर्ट कवर पे।
हाँ ओ <laughs> और ये देखिए, ये खराब गेंदबाजी है, आप आउटसाइड ऑफ ही डाल रहे हैं, जबकि आपने आउटसाइड ऑफ पे कोई फील्डर नहीं ले रखा बात, और हर बार तो बॉल फील्डर के पास जाएगी नहीं, गैप ढूंढने में कामयाब रहेंगी, तो आराम से बॉल डालिए आप, लॉ लेग की तरफ ही बॉल डालिए जहां पे आपके सारी जो है वो ले चलिए अच्छी बॉल थी, मिडल और उस लेग पे डाली गई थी, तो आपके पास चांस ही नहीं था कि आप वहां पे मार सके बॉल।
ये बिल्कुल।
एक रन लेने में फिर भी कामयाब रही, अस्सी पे चार, दस दशमलव तीन ओवरों के बाद।
तो अभी भी तीन गेंदें इस ओवर में शेष हैं। दिल्ली कैपिटल्स को कुछ खास करने की ज़रूरत है नहीं, आपको एक ना एक ओवर ऐसा मिल ही रहा है जहाँ पे आप बड़ा स्कोर करने में कामयाब हो रहे हैं। तो I think the only thing which you have to manage here is the partnership.
yes हम्म
Partnership को आप बरकरार रखिए, मुकाबला आपके कदमों में अपने आप आ जाएगा चल के।
बिल्कुल
और ये पार्टनरशिप बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप है। पहले भी ये दोनों मिलके दिल्ली कैपिटल्स की टीम को मैच जिता चुकी है। फ्लाइट डिलीवरी और इसको खेला ऑन साइड पे लॉन्ग ऑन की तरफ, एक सिंगल मिलेगा, स्कोर हो जाएगा अभी इक्यासी, चार विकेट के नुकसान पे। चार गेंदों के बाद दो गेंदें अभी भी शेष हैं, तीन ही रन इस ओवर से आए हैं। They need a boundary and मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आ जाएगी आराम से।
बिल्कुल आ जाएगी यार, ये तो होना ही है। और चौथी गेंद के लिए तैयार है, पांचवी गेंद के लिए तैयार है। चौथी गेंद पे एक सिंगल आया था, यहाँ पे बड़ा शॉट खेलने की कोशिश, ड्राइव ज़रूर किया था, लेकिन बॉल जो है सीधा एक्स्ट्रा कवर की फील्डर के पास कोई रन नहीं। तो ये अच्छा ओवर जा रहा है अभी तक तो, क्योंकि सिर्फ तीन ही रन आए हैं। अब आखिरी बॉल भी अच्छी करानी बाकी है। अगर आखिरी बॉल में कोई बड़ा शॉट आ जाता है तो ये ओवर जो है बिल्कुल मतलब सिमिलर हो जाएगा कि पिछला ओवर जिस तरीके से हुआ था। आगे बढ़ के शॉट लगाया है, लेकिन यहाँ पर आउट हो सकती हैं, यहाँ पर आउट हो सकती हैं।
शॉट है ये, शॉट है भाई।
जी हाँ, आउट हो गई हैं, क्योंकि ठीक से कनेक्ट नहीं कर पाई थी और जिस तरीके से उन्होंने शॉट खेला था ना, उसके बाद जो रिएक्शन था उनका, उसी ने बता दिया था कि ये आउट होने वाली है। और इक्यासी में पांच हो चुका है। अब मैच जो है दिल्ली के लिए काफी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अब वो वाली बल्लेबाज नहीं बची हैं जो मैरिजन कैप के साथ आके आपको मैच जिता सके।
एग्जैक्टली ये पार्टनरशिप मैं बराबर यहाँ पे जिक्र कर रहा था कि आपको कुछ ऐसी ख़ास करने की ज़रूरत है नहीं। आपको रिक्वायर्ड रन रेट सात की है, करंट रन रेट भी सात की है और कहीं ना कहीं एक ओवर आपको ख़राब मिल ही रहा है या एक ना एक ख़राब बॉल मिल ही रही है जिसको आप क्लियर कर सकते हैं। तो I think there was no such need जिसमें आपको यहाँ पे कुछ बड़े हिट खेलने की ज़रूरत थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप जानते हैं कि आपके पास आने वाले जो बैटर हैं उनके अंदर ख़ास क्षमता नहीं है इस स्कोर को चेस करने की। तो यहाँ पे I think ये बड़ा मिस्टेक हुआ है इस समय जॉनसन की तरफ से, जो कि वो पवेलियन में जाके ज़रूर सोचने वाली है। हालांकि प्रेशर में बहुत आ गई थी, दस गेंदों में चार ही रन बना पाई और अपना विकेट थमा बैठी है ग्यारहवीं गेंद पे।
हम्म।
इक्यासी पे पाँच है दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर। मैच अभी भी फिफ्टी फिफ्टी कहा जा सकता है।
कहा जा सकता है। वो आप देखिए मैरिजन कैप बची हैं आपके लिए, और जो जितने भी बल्लेबाज आने बाकी हैं उनको बस ये करना है कि साथ देना है बस मैरिजन कैप का। आप सिंगल डबल्स लेते रहिए, मैरिजन कैप जो है दूसरी तरफ से स्कोर ज़रूर जो है वहाँ से बढ़ाती रहेंगी, बट प्रेशर नहीं बनने दे सकती हैं अब आप मैरिजन कैप पे, क्योंकि अगर प्रेशर बनेगा तो वो भी आउट हो जाएंगी, अगर वो आउट हुई तो, तो आप समझिए कि मैच बिल्कुल ही डाउन एंड आउट चला गया। चलिए तानिया भाटिया यहाँ पर आएंगी, बैटिंग कर सकती हैं वो, लेकिन देखते हैं कितना सक्सेसफुली बैटिंग कर सकते हैं, कितना सक्सेसफुली साथ दे सकती हैं अपनी यहाँ इस खिलाड़ी का जिनका नाम है मैरिजन कैप। ग्यारह ओवरों के बाद इक्यासी है स्कोर, पाँच विकेट के नुकसान पे चौवन गेंदों में सड़सठ रनों की ज़रूरत है। करंट रन रेट जो है वो सात दशमलव तीन छः और रिक्वायर्ड रेट जो है वो है सात दशमलव चार चार का। तो या मैच फंसा हुआ है, लेकिन मज़ा आया कि तानिया भाटिया यहाँ पे किस तरीके से खेलते हैं। मैरिजन कैप इस बॉल को खेलेंगी, कट किया उस बॉल को, लेकिन पॉइंट की जो फील्डर है इस बॉल को पकड़ेंगी। पहली बॉल पे कोई रन नहीं। अब रिक्वायर्ड रेट जो है वो करंट रन रेट से भी आगे जा चुका है। रिक्वायर्ड रेट है सेवन पॉइंट फाइव एट और करंट रन रेट है सेवन पॉइंट टू फाइव। तो दिक्कतें यहाँ पे स्टार्ट होती हुई फॉर दिल्ली कैपिटल्स।
फ्लाइट डिलीवरी सीधे बैट से ड्राइव किया, फील्डर के पास एक बार फिर गेंद जाएगी। बिडॉन वापस बॉलर ने फील्ड किया, रन नहीं मिलेगा। प्रेशर में वापस दिल्ली कैपिटल्स।
चलिए लोग यार कमेंट करते रहिए यार, कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, और तभी तो मज़ा आएगा यार, तभी तो कुछ मज़ा आएगा इस मैच को देखने में भी।
हम्म।
चलिए इक्यासी है इस वक्त दिल्ली का स्कोर, पाँच विकेट के नुकसान पे स्ट्राइक पे होंगी मैरिजन कैप, जो 22 गेंदों का सामना करते हुए 22 रन बना के खेल रही हैं। ओवर की चौथी गेंद का वो सामना करेंगी। डायगनल आते हुए कन्वर यहाँ पे बाएं हाथ से ओवर द विकेट. इस बार गेंद को पुश किया है ऑन साइड में, गेंद सीधे मिड ऑन मिड ऑफ के पास और रन का को एक मौका था, उन्होंने एक रन लिया भी। बयासी पे पाँच हो गया है दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर चार ग्यारह दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। कन्वर का ये थर्ड ओवर है, इन्होंने अब तक तेईस रन दिए हैं और एक सफलता उनको मिली है और ओवर की पांचवी गेंद को अब लेके तैयार होंगी तानिया भाटिया के लिए। अभी तक किसी भी गेंदों का सामना नहीं किया तानिया ने,
यस नहीं, अभी अभी पहली गेंद का जो है यहाँ पे सामना करेंगे और आते ही यहाँ पे कट किया है बॉल को, लेकिन सीधा पॉइंट दिशा के फील्डर के पास, कोई रन नहीं। बहुत अच्छा ओवर जाता हुआ तनुजा कन्वर का यार। रिक्वायर्ड रेट जो है वो आठ आठ से भी ज़्यादा का हो चुका है और करंट रन रेट छः दशमलव नौ तीन का, तो प्रेशर लगातार यहाँ पे बनाती हुई गुजरात की टीम दिल्ली के ऊपर। और अब यहाँ पे बड़ा शॉट खेलने की ज़रूरत है, फिर से ड्राइव किया इस बॉल को, क्या एक रन लेने में कामयाब रहेंगी? नहीं, एक रन नहीं, तो बहुत ही ज़बरदस्त ओवर यार, एक रन गया है इस ओवर में और दिल्ली की टीम जो है बहुत ही ज़्यादा बैकफुट पे आ चुकी है। रिक्वायर्ड रेट आठ दशमलव दो पाँच, करंट रन रेट छः दशमलव आठ तीन।
उल्टा हो गया है। जब खेल की शुरुआत हुई थी सेकेंड इनिंग की, तब आपने देखा होगा कि जो करंट रन रेट था वो आठ दशमलव समथिंग था, रिक्वायर्ड था छः दशमलव कुछ, तो लेकिन यहाँ पे विकेट गिरने के कारण यहाँ पे उल्टा हो गया सीन अब यहाँ पे, और यहाँ से कुछ और विकेट निकलते हैं तो दिल्ली की टीम और बैकफुट पे आपको जाती हुई दिखाई देगी।
यस यस
इस समय 48 गेंदों पे छियासठ रन चाहिए ये मैच जीतने के लिए दिल्ली कैपिटल्स की टीम को, और ये अभी भी इजी है अगर कोई पार्टनरशिप बन जाए। मैरिजन कैप है अभी, तानिया भाटिया भी हैं, तो ऐसा लगता है कोई दिल्ली की वापसी होगी?
हम्म यार दिल्ली की वापसी हो सकती है, मैरिजन कैप पे सबसे ज़्यादा जो है नज़रें रहेंगी, क्योंकि मैरिजन कैप ही है इकलौती जो एक्सप्लोसिव बैटर हैं जो आपको मैच जिता सकते हैं, जो इस रिक्वायर्ड रेट को आठ दशमलव दो पाँच से लेकर छः तक भी लेके आ सकते हैं, वही इकलौती हैं, तो उन्हीं का जो है विकेट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है।
जी
चलिए यहाँ पे वाइड दे दी गई है, पहली बॉल वाइड है यहाँ पर और बॉलिंग कराने के लिए हरलीन देओल आई थी, तो पहली बॉल वाइड है यहाँ पे। और देखिए आप वही फाइन लेग की जो जो फील्डर है उसी के ऊपर से शॉट मारना चाहते हैं, तो आप क्यों वहाँ पे बॉलिंग करा रहे हैं, लेकिन आपने बाहर फील्डर जो ले रखे हैं वो लेग साइड पे दे रखे हैं, तो इसीलिए लेग साइड पे ही ज़्यादा गेंदबाजी हो रही है। इस बॉल को खेला है लॉन्ग ऑन की तरफ, एक ही रन मिलेगा। अच्छी गेंदबाजी हो रही है यार यहाँ पे गुजरात की तरफ से, फील्ड की जमावट से बिल्कुल उसी की तरीके से बॉलिंग हो रही है।
बिल्कुल, और होनी भी चाहिए, क्योंकि होनी भी चाहिए। आपने पांच विकेट यहाँ पे निकाल लिए है, यहाँ से अगर, अगर आप कोई ढील छोड़ेंगे तो दिल्ली की टीम दोबारा आप पे आपको डोमिनेट कर देगी, तो इसलिए आप उनको कोई भी मौका नहीं देना चाहेंगे।
हाँ भी होगा। यस
चलिए यहाँ पे हरलीन देओल आई हैं गेंदबाजी करने के लिए, सामने होंगी तानिया, दाएं हाथ से ओवर द विकेट आगे बढ़ के गेंद को स्वीप किया है, गेंद सीधे डीप मिड विकेट पे, वहाँ पे खिलाड़ी मौजूद है और एक रन लेने का मौका। और इस, इसी के साथ दिल्ली का स्कोर जगह पचासी, पाँच विकेट के नुकसान पे बारह दशमलव दो ओवर की समाप्ति के बाद। स्ट्राइक पे आ जाएँगे मैरिजन कैप, जो कि 24 गेंदों पे 24 रन बना के खेल रही हैं।
बिल्कुल।
दाएं हाथ से over the wicket, full length की बॉल थी, ऑफ स्टंप के को ड्राइव किया, गेंद सीधे डीप कवर पे चौके के लिए।
चार रन। यार इतनी अच्छी बॉलिंग करा रही थी, इतनी अच्छी बॉलिंग करा रही थी आपने जो है इतनी खराब मतलब बॉल दिया।
तो कमाल की बल्लेबाजी।
आप, आपको पता है कि ऑफ साइड पे कोई भी फील्डर नहीं है बाहर, और बॉल अगर तीस गज के घेरे के बाहर गई तो चौका ही जाना है।
हम्म।
तो ये खराब गेंदबाजी थी, ये आपको जो है इसको रोकना पड़ेगा। आपने अच्छी इतनी गेंदबाजी करी यार, आप उसी को कंटिन्यू करिए। फिर से आउटसाइड ऑफ और यहाँ पे विकेट आ सकता है, नहीं छक्का जाएगा भाई, छक्का जाएगा।
ओहो,
मुझे लगा कि शायद ठीक से कनेक्ट नहीं हुआ है, लेकिन इतना कनेक्ट तो कर ही लिया है कि छक्के की ओर चला जाए।
आजकल आयुष भाई को बहुत कुछ लगने लगेगा, लेकिन ये विकेट था, उसको विकेट बता रहे, लेकिन छक्का यही वाला।
बिल्कुल लगेगा, बिल्कुल लगेगा। विकेट कौन सा विकेट? अरे तो कोई बात नहीं, हो जाता है कभी बार यार।
हाँ
क्या क्या क्या, बिल्कुल।
चलिए, तो यहाँ पे स्कोर बढ़ के हो जाएगा इस छक्के की मदद से पंचानवे पाँच विकेट के नुकसान पे बारह दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद। <clears throat> ओवर की पांचवी गेंद को लेकर चल चलेंगी हरलीन देओल। इस ओवर में अब तक बारह तेरह रन आ चुके हैं और अभी भी दो गेंदें आना बाकी है। सामने स्ट्राइक में कैप होंगी, पांचवी गेंद को लेकर तैयार है हरलीन देओल। दाएं हाथ से ओवर द विकेट, इस बार बैकफुट पे अटके कट किया लेकिन गैप नहीं तल, तलाश पाई। गेंद सीधे बैकवर्ड पॉइंट के पास खिलाड़ी के पास, रन का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी पंचानवे पे पाँच, बारह दशमलव पाँच ओवर की समाप्ति के बाद।
करंट रन रेट भी सात दशमलव चार शून्य, रिक्वायर्ड रेट भी चार सात दशमलव चार शून्य।
दाएं हाथ से ओवर द विकेट, ओवर की अंतिम गेंद, इस बार फिर से स्वीप किया गेंद सीधे डीप मिड विकेट पे, वहाँ खिलाड़ी मौजूद है, इसलिए एक ही रन लेने का मौका। छियानवे हो जाएगा दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर पांच विकेटों के नुकसान पे तेरह ओवर की समाप्ति के बाद।
तो कल आप किसको विकेट कीपिंग करते हुए देख रहे हैं?
किसमें? वहां पे
राहुल से कराएंगे, ईशान किशन से कराएंगे?
राहुल
अगर ईशान किशन खेल रहे हैं तो आप किशान ईशान किशन से कराइए, अगर तो वो खेलेंगे।
ओपनिंग,
ओपनिंग तो फिर अगर आप ईशान किशन को खिला रहे हैं तो ओपन, वो मिडिल ऑर्डर में आके नहीं खेल पाएंगे।
राहुल को कुछ मौका,
राहुल पांच चौथे नंबर पे खिलाओ, अगर वो खेल रहे हैं तो चौथे नंबर पे खिलाओ आप उनको।
ओपनिंग नहीं करवाना चाहेंगे।
ओपनिंग नहीं करवाना चाहूंगा।
चलिए,
लेफ्ट हैंड और राइट हैंड आप रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए।
हाँ तो ईशान किशन नंबर पाँच पे खेलते हुए बड़े अजीब लगेंगे भाई,
बहुत अजीब लगेंगे, वो उतना नहीं खेल पाएंगे जिसके लिए वो माने जाते हैं।
who will be the KKR captain?
और दोनों ही
अब तो श्रेयस अय्यर नहीं है ना, श्रेयस अय्यर नहीं है, देखते हैं
नहीं,
दो हफ्ते के लिए।
दो हफ्ते के लिए नहीं है, देखते हैं कौन कैप्टन बनेगा।
कौन है कौन उनकी टीम में? और मुझे तो कोई नज़र ही नहीं आ रहा।
चलिए लॉन्ग ऑफ पे, लॉन्ग ऑन पे खेला इस गेंद को, रन मिलेगा एक, और एक रन के साथ संतानवे हो जाएगा दिल्ली
ये यार
आंद्रे रसेल ही है पुराने।
कैपिटल्स का स्कोर पांच विकेट के नुकसान पे। गेंदबाजी करने के लिए आई है गार्डनर, जो कि ये उनका थर्ड ओवर है, अब तक सोलह रन दिए, कोई सफलता उनको मिली नहीं है। दाएं हाथ से ओवर द विकेट, इस बार बोल्ड कर दिया गार्डनर ने तानिया को।
ओए होए, खराब शॉट, बहुत ही बेकार शॉट था भाई साहब, बहुत ही खराब शॉट था ये। मतलब आप सीधे बल्ले से इतना अच्छा खेल रही थी, अभी तक आपने जो एक सिंगल लिया था उसके बाद आपने डिफेंड भी जो किया है, आप सीधे बल्ले से खेल रही थी, लेकिन पता नहीं क्यों आपको ये लगा कि मेरे को क्रॉस बैटेड शॉट खेलना चाहिए। खराब शॉट और बॉल स्पिन भी हुई और इसलिए आउट हो गई आप।
सच में। चलिए गार्डनर को मिलने वाली पहली सफलता ये, जो कि विकेट गिरा तानिया भाटिया का।
मुश्किल है।
चार गेंदों का सामना किया भाटिया ने और एक ही रन बना करके वो वापस लौट गई। बल्लेबाजी करने के लिए अब कौन बचा हुआ है दिल्ली की टीम में?
अब तो कोई भी नहीं है भाई, अब तो राधा यादव आएंगी, उसके बाद तो फिर टेल ही स्टार्ट है आपकी। अब टेल स्टार्ट है।
बिल्कुल
अब ये देखिए, पता है क्या, रन अभी भी बन सकते हैं, चालीस पे इक्यावन ही चाहिए यार, बन सकते हैं बहुत आराम से, विकटें चाहिए, यस
बन सकते हैं, लेकिन विकेटें नहीं है आपके पास यहाँ से। अब आप कोई और विकेट गिरना यहाँ पे अफोर्ड नहीं कर सकती दिल्ली कैपिटल्स की टीम।
नहीं कर सकते बिल्कुल।
अच्छी बात यह है कि मेडिसन कैप अभी भी मौजूद है, उनतीस गेंदों पे छत्तीस रन बना के। यहाँ पे गेंद बल्लेबाजी करने के लिए आई है अरुंधति रेड्डी। गेंदबाजी करते हुए देखा था इनको हमने आज, लेकिन अभी बल्लेबाजी करने का मौका मिला है और अच्छा मौका है। यहाँ से अगर अच्छी बल्लेबाजी करती है तो उनका ही नाम बनेगा कि चलिए एक प्रेशर सिचुएशन से आपने टीम को निकाल के दिया है।
और क्या यार, मैं तो ये भी कह रहा हूँ कि आप चौके छक्के मत मारिए, आप सिंगल डबल लीजिए, आप मैरिजन कैप को खेलने दीजिए, वो आपको मैच जिता देंगी, अभी भी जिता सकती हैं वो मैच आपको।
हम्म जी हाँ, कैप को दीजिए आप,
बस आपको ये जरूरत है कि आप सिंगल डबल्स लेते रहिए।
यही तो नहीं हो रहा।
और यही नहीं है, वो सिंगल ही लेना चाहती थी बेचारी तानिया भाटिया, लेकिन उन्होंने खराब ही शॉट खेल लिया, शॉट ही खराब खेल लिया उन्होंने।
तो अरुंधति अब आ गई हैं बैटिंग करने के लिए। अट्ठानवे मुकाबले चार सौ उनतालीस रन इनके नाम है, एक फिफ्टी भी है आज। तो आज है वही अकेला होगा इस बार, बाल बाल बची है, अंदरूनी किनारा लेके गेंद स्टंप्स के पास से निकल गई, फील्ड की भी गई।
ओए बच गई। <laughs> इनकी बॉल अच्छी स्पिन हो रही है एशले गार्डनर की।
बहुत मज़ा आ रहा है। एशले गार्डनर का ये तीसरा ही ओवर है और एक विकेट ऑन द वे है भाई।
भैया एक तो मिल चुका है, एक विकेट और आ सकता है।
बहुत ज़बरदस्त ये गेंद थी, मतलब इसका कोई जवाब ही नहीं था और जिस तरह से विकेट लिया उन्होंने।
हाँ
इस बार पैड पे लगी है गेंद, डाउन द लेग साइड जा रही होगी, अपील ज्यादा कुछ खास की नहीं है, आउट हो यहाँ पे, करीबी मामला है ये,
ओए नहीं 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 पहुंच
पहुंच गई है,
रन आउट की अपील है यहाँ पे, ये करीबी मामला होगा, थर्ड अंपायर को रेफर किया जाएगा।
गए थे भाई,
आह, मुझे लग रहा है अगर पहुंची भी होंगी ना तो बिल्कुल बहुत कम मार्जिन होगा यहाँ पे,
बेरेस्ट ऑफ मार्जिन से। हाँ लेकिन मैं यहाँ से तो लग रहा था कि पहुंच गई है, कैसे तैसे पहुंच गई हैं, बट अच्छी थ्रो थी।
और अगर ये आउट हो गई तो match is over for Delhi Capitals.
और अगर आउट हो गई तो खत्म है match, match is over for Delhi बिल्कुल। लेकिन अच्छी यहाँ पे फील्डिंग यार, थ्रो भी अच्छा था।
Wicket
ओए आउट है
आउट है,
cap का है, she is gone, no she is gone.
भाई, आउट है, आउट है भाई, आउट है, आउट है, खत्म भाई खत्म फॉर दिल्ली, दे मैच खत्म है।
मैच खत्म दिल्ली का।
और अब जो टूर्नामेंट है वो ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा इस हार के बाद।
बहुत बड़ा विकेट मिलता हुआ कैप को जाना होगा। 36 रन बना के उनतीस गेंदों में सातवां झटका लग गया है यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स को। और अब नहीं है कोई भाई, अब तुम दम लगा लो पूरा। रिक्वायर्ड रन रेट भी आठ से ऊपर, इनफैक्ट नौ की हो गई है इनफैक्ट सीधा, तो दिक्कत आएगी यहाँ पे। और गुस्से में है मैरिजन कैप, नींद नहीं आनी भाई भाई रात को
हाँ?
सच में।
कैप को
नहीं, और पता क्या गुस्से में क्यों है? क्योंकि इनका खुद की कॉल थी रन भागने की, वो तो चाहती नहीं थी रन भागना। आपने जो है फालतू में रन भाग के अपने आप को आउट कराया।
दिक्कत है।
और वैसे भी किसी बल्लेबाज को रन आउट होना पसंद नहीं है
हाँ, लेकिन और अपनी गलती से हो तो, तो और भी ज्यादा बुरा लगे।
और भी ज़्यादा नहीं है।
और इसी ओवर में फिर दो विकेट गए आपके।
चलिए स्ट्रैटेजिक टाइम आउट का समय हो गया है। दो विकेट दिल्ली कैपिटल्स की गिर गई है और पूरे तरीके से बैकफुट पे आ गई है दिल्ली कैपिटल्स की टीम। स्ट्रैटेजिक टाइम आउट का समय है तो आपको बता देते हैं हमारे स्पॉन्सर्स के बारे में।
यस
मोस्ट प्ले हमारे स्पॉन्सर हैं, इनकी वेबसाइट पे जाके आप ढेरों इनाम जीत सकते हैं। अगर आपके अंदर काबिलियत है अच्छी प्रेडिक्शन करने की, टीम बनाने की, तो निश्चित तौर पे आप मोस्ट प्ले पे जाइए और प्रेडिक्शन करिए।
यस,
आपको सीधा सीधा ज्वाइनिंग बोनस जो है वो बीस हज़ार तक मिलेगा और उसके साथ साथ पाँच सौ रुपये के डिपॉजिट पे कितना है जी, दो हज़ार रुपये मिल रहे हैं, पंद्रह सौ मिल रहे हैं।
पंद्रह सौ मिलेगा भैया।
पाँच सौ के डिपॉजिट पे सीधा पंद्रह सौ आपको मिल रहे हैं, तो हज़ार रुपये का फ़ायदा तो यहीं यहीं हो रहा है। तो जाइए जल्दी से और एक्सप्लोर करिए मोस्ट प्ले को। लिंक आपको कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर पिन कर दिया गया है, नीले रंग का एक कमेंट दिख रहा होगा, उस पर जाके क्लिक करेंगे और आप पहुंच जाएंगे। 97 for 7 Delhi Capitals in deep trouble.
चलिए तो तेरह दशमलव चार ओवर की समाप्ति के बाद दिल्ली का स्कोर है अभी संतानवे पे सात, जीतने के लिए अड़तीस गेंदों में इक्यावन रनों की आवश्यकता और बल्लेबाजी अब कुछ खास बची नहीं है दिल्ली की टीम के पास। टेल शुरुआत हो चुकी है तो यहाँ से जीतना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। कोई बल्लेबाज ऐसा है नहीं जिस पे भरोसा किया जा सकता है, जा सकता हो कि ये खिलाड़ी हमें यहाँ से मैच निकाल के दे सकता है।
हम्म
एशले गार्डनर का ये थर्ड ओवर है, अब तक सोलह रन दिए, दो विकेटें उन्होंने ले ली हैं अब तक।
ले लिए तो दो विकेटें, एक ही विकेट ली है।
दो दिखा रहे हैं।
दो दिखा रहा है यहाँ पे, एक ही दिखा रहा है।
अच्छा चलिए एक, अच्छा एक रन आउट से आया है, हाँ तो एक ही लिए।
ये तो रन आउट है ना, तो रन आउट है, एक ही लिया अभी तक।
हम्म। यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हमारे साथ जुड़े हैं। पंकज जी पाटिल जी कह रहे कि ऑब्वियसली यार M I is stronger than all.
यस,
सही कह रहे हैं आप।
अभी तक तो ऐसा ही लग रहा है।
हम्म।
<laughs> बट वही होता है, फाइनल में किसका दिन है वो पता चलता है।
सही में वहाँ तो आपको भैया लक चाहिए होता है।
लक है, पूरा लक चाहिए आपको,
यहाँ पे आकाश ब्लास्ट जी कह रहे कि डब्ल्यूपीएल में स्वीप ज़्यादा खेले हैं
क्योंकि प्लेयर स्वीप अच्छा खेलते हैं। आपने देखा हरमनप्रीत कौर, जमाइमा रॉड्रिगेज क्या खेलती हैं यार।
उन्होंने, तो मतलब हरमनप्रीत कौर का तो जवाब ही नहीं है
हरमनप्रीत कौर ने तो मतलब खूंटा गाड़ दिया ना, जैसे उसका कहते हैं स्वीप में कि भैया मारे ही जा रही है।
स्वीप में, मुझसे अच्छा कोई नहीं लगाएगा।
हाँ, और पता है क्या सबसे अच्छी बात ये कि मिसगाइडेड कुछ नहीं हो रहा है, सारे मिडल ऑफ द बैट से निकल रहे हैं उनके स्वीप शॉट, है ना, बहुत सही।
बढ़िया शॉट्स लगाए यार।
लेकिन यहाँ पर और शॉट्स की कमी पड़ेगी भैया, अब यहाँ पे अगर जो है मैच हो जाएगा।
दिनेश कह रहे हैं यहाँ पे, दिनेश देहाती अभी भी दिल्ली जीतेगी।
हाँ जी। यार देखिए रन्स बनाने में प्रॉब्लम नहीं है।
हम्म।
यहाँ पे है कि कौन बनाएगा,
कौन बनाएगा?
है ना? कौन बनाएगा उसे?
हाँ कौन बनाएगा?
कौन बनाएगा? अब तो बैटर ही नहीं बचा आपके पास। अब राधा यादव के पास उतना फायर पावर है तो ठीक है, तो मेरे को तो कभी ऐसा दिखा नहीं, बट देखते हैं क्या होता है। बट मेरे हिसाब से तो मैच गॉन है भैया।
हम्म।
चलिए देखते हैं कि क्या होगा बट बहुत बड़ा विकेट यहाँ पे लग गया है। जैसे स्टंप पे बॉल लगी थी उसी समय आई थिंक रेडी भी नहीं यार ग्लव हाथ में लेके दौड़ रही थी तो मतलब ऐसी बात नहीं ग्लव हाथ में लेके।
नहीं, वो ऐसी भागती हैं, वो ऐसी भागती हैं, हाँ वो ऐसी भागती हैं। आप पूरे मैच में देखेंगी ना, वो ऐसी भागेंगे, ये ग्लव को हाथ में लेके भागती हूँ।
कैसे?
बहुत बढ़िया। तो नए ओवर की शुरुआत होती हुई इस ओवर की पांचवी गेंद थी इनफैक्ट अंदर आती गेंद को ड्राइव किया सीधे बैट से लॉन्ग ऑन की तरफ़ सिंगल मिलेगा। ना you have to play with singles क्योंकि सैंतीस पे पचास चाहिए, ये रिक्वायर्ड रन रेट अभी थोड़ी देर में आपको नौ से भी ऊपर जाता हुआ दिखने वाला है।
बिल्कुल दिखेगा, बिल्कुल दिखेगा,
ये आखिरी गेंद है इस ओवर की जो कि आने के लिए तैयार अनुदति के लिए। इस बार अंदरूनी किनारा लगाया रन आउट चांस और पहुँच जाएँगे इस बार, बाल बाल बच गई, ओवर की समाप्ति भी हो जाएगी। चौदह ओवर की समाप्ति के बाद निन्यानवे है स्कोर, सात विकेट के नुकसान पे। पचास रन चाहिए छत्तीस बॉल्स पे।
बिल्कुल। पचास रन चाहिए छत्तीस गेंदों में, और जो कि टी ट्वेंटी में तो गेटेबल होते हैं, बट जब भी पाँच या छः विकेट गिर जाते हैं, सात विकेट, तो आप बस यही पूछते हैं कि हाउ या कौन,
हाँ।
क्या गुजरात ये मुकाबला जीतते ही आरसीबी बाहर?
है ना। देखते हैं क्या होता है यार।
गुजरात का ये मुकाबला जीतते ही आरसीबी बाहर हो जाएगा?
Kind of
Kind of yes,
क्योंकि लोग भी कमेंट बॉक्स में कह रहे हैं कि आरसीबी बाहर।
क्योंकि बात ऐसी है ना कि आपको फिर दोनों के दोनों मुकाबले जीतने हैं या
नहीं, मैं आपको बता देता हूँ, गुजरात अगर ये मुकाबला जीत जाता है तो उसके चार अंक हो जाएँगे।
हम्म
तो officially they will be out because RCB को क्वालिफाई करने के लिए गुजरात को यूपी को हराना था और बाकी सारे मैचेस हारने थे।
हराना, हम्म
तो अब बाहर तो नहीं होगी, लेकिन उनको इंतज़ार करना होगा कि यूपी अपना आखिरी मैच हार जाए। तो नो मैटर्स यूपी जीते या गुजरात जीते RCB will be out because उनके छः अंक हो जाएँगे।
आरसीबी बाहर है, यस।
तो RCB will be out once Gujarat Giants will win this match.
हम्म अभी भी मैं कह रहा हूँ कि एलिस कैप्सी का जो विकेट था ना, वो सबसे टर्निंग पॉइंट था, टर्निंग पॉइंट था इस मैच का।
Turning point था।
अगर वो आउट नहीं होती तो बहुत आसा, आसानी से ये मैच जीता जा सकता था दिल्ली की तरफ से।
कल आराम मिलने वाला है वुमेन्स को। टप्पा खाने के बाद गेंद बाहर निकली, विकेट कीपर ने कलेक्ट किया, रन नहीं मिलेगा। स्कोर सौ है सात विकेट के नुकसान पे। हाँ तो हाँ तो मैं क्या कह रहा था
कल मैच नहीं है?
नहीं, कल मैच नहीं है।
जी, वुमेन्स क्रिकेट को आराम दिया गया है जिस दिन इंडिया के मैचेस हैं।
अरे वाह,
तो कल इंडिया का मैच नहीं है, और मतलब वुमेन्स क्रिकेट का मैच नहीं है, लेकिन इंडिया का मैच है जिसको आप सुनाएँगे।
कल इंडिया का मैच है।
कट करने का प्रयास, भारी किनारा एंड गॉन।
चलिए जले पे नमक यहाँ पे
यही होगा
चले और उनको
दिल्ली की टीम को
भाई।
राधा राधा यादव को पता है वो आउट है, वो नहीं जा रही है, वो डीआरएस के जा ही नहीं है, उनको पता चल गया कि आउट है।
लगता हुआ
और मेग लैनिंग काफी काफी नाखुश यहाँ पे, क्योंकि आपने जीता जीता मैच हारा है।
कि ये जीता हुआ मुकाबला, हाँ इतना छोटा टोटल था, आप खड़े होते बल्लेबाजी आराम से करते तो आसानी से ये मुकाबला जीत सकते थे, लेकिन यहाँ पे जमाइमा ने जब कैप्सी को रन आउट करवाया और उसके बाद खुद भी आउट हो गई तो कहीं वहीं पे मेरे हिसाब से मैच बहुत ही फंस चुका था।
Match was over at that moment. मुझे नहीं लग रहा था कि किसी भी तरीके से होगा, क्योंकि वो बहुत जल्दी था उस विकेट का गिरना। वो पार्टनरशिप जो है वो थोड़ी देर और टिकनी थी, जिसकी वजह से जो रिक्वायर्ड रन रेट था उसको हैंडल किया जा सकता था। और जिस अंदाज में वो बैटिंग कर रही थी, पिछले ही ओवर में दो छक्के उन्होंने लगाए थे, तो एक अलग ही रिदम में वो नजर आ रही थी।
जी
राधा यादव एक रन बना के आउट होके जा रही हैं। सौ पे आठ हो गया दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर। और जैसे कि आप कमेंट सेक्शन में ये कह रहे हैं कि RCB will be out once Gujarat Giants will win, yes they will be out.
चलिए यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हमारे साथ जुड़े हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों तो आप वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ओवर में अभी भी तीन गेंदें आना बाकी हैं और स्ट्राइक पे होंगी शिखा पांडे। चलिए डायगनल आते हुए बाएं हाथ से राउंड द विकेट, इस गेंद को पंच किया, गेंद सीधे वाइडिश लॉन्ग ऑन की तरफ, वहाँ खिलाड़ी मौजूद हैं और जब तक खिलाड़ी गेंद को फेंकेंगे तब तक दोनों खिलाड़ियों ने दौड़ करके एक रन पूरा किया। स्कोर हो जाएगा 101 पे 8, 14.4 ओवर की समाप्ति के बाद। ओवर की अब पांचवी गेंद को लेकर तैयार है कन्वर। पैड पे लगी है, अपील की जा रही है, लेकिन अंपायर ने अपील को नकारा क्योंकि लेग स्टंप मिसिंग था, ऐसा देख के लगा हम सबको। चलिए ओवर में अभी भी अंतिम गेंद आना बाकी होंगी होगा और 31 गेंदों में सैंतालीस रन चाहिए ये मुकाबला जीतने के लिए दिल्ली कैपिटल्स की टीम को। बल्लेबाज बचे नहीं है दिल्ली के पास जो ये रन बना के दे सके। ओवर की अंतिम गेंद डायगनल आते हुए बाएं हाथ से राउंड द विकेट, आगे बढ़ के गेंद को लॉफ्ट किया कवर्स के खिलाड़ी के ऊपर से और गेंद सीधे डीप कवर पे चौके के लिए।
Shot है, ये अच्छा शॉट था, बहुत फ्लाइटेड कर फ्लाइट कर दिया था इस गेंद पे और कदमों का इस्तेमाल करते हुए जानते हैं कि ऑफ साइड पे कोई फील्डर नहीं है बाउंड्री पे, तो वहाँ पे चौका लगाने में कामयाब हो गई है। इस चौके के साथ दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर 105 हो जाएगा और अभी भी 43 रन चाहिए 30 गेंदों में। रिक्वायर्ड रन रेट अब 9 से ऊपर जा चुका है ऑलरेडी और करंट रन रेट 6 का है। तो मैं अभी जो बात कर रहा था कि एक ही एक दो ओवर्स और रुक जाइए, आपको क्लियरली जो रिक्वायर्ड रन रेट है वो 9 से ऊपर दिखेगा, वही यहाँ पे होता हुआ नजर आ रहा है। अब यहाँ से बड़े ओवर चाहिए आपको, हर ओवर में एक चौका तो आपको मस्ट हो गया है, जिस ओवर में चौका नहीं आएगा वहाँ से रन रेट ऊपर जाएगा।
बिल्कुल अभी रन रेट भी देखें ना, इतना ऊपर नहीं है, मतलब आपके पास बस विकटें नहीं है, बाकी ये रन बनाए जा सकते थे। तीस गेंद पे तैंतालीस रन यार हमेशा बनते हैं, लेकिन वही चीज़ है ना, विकटें
वही ना, किसी देखिए किसी को तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी, लेकिन यहाँ पे ये दोनों बैटर जो हैं उनके अंदर कुछ खास क्षमता नहीं है हिटिंग करने की यहाँ पे, और क्योंकि रिक्वायर्ड रन रेट अब नौ से ऊपर का है तो दिक्कतें यहाँ पे आने वाली हैं।
नहीं है।
गेंदबाजी में परिवर्तन, एक बार फिर टप्पा खाने के बाद गेंद अंदर की तरफ high flighted delivery, short cover fielder पे रन लेने का कोई मौका नहीं। स्कोर अभी भी 105, आठ विकेट के नुकसान पे। हरलीन देओल को बुलाया गया है अब ओवर की शुरुआत करने के लिए। तीसरा ओवर है इनका जो कि गेंदबाजी करने के लिए आई है। अब तक सत्रह रन देके एक विकेट उन्होंने इस मैच में निकाला है। दूसरी गेंद ले जाने के लिए तैयार, सामना करेंगी बैटर शिखा पांडे।
दाएं हाथ से ओवर द विकेट, दाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए इस गेंद को पुल किया है, गेंद सीधे फाइन लेग के खिलाड़ी के पास और वहां पे अच्छी फील्डिंग, डाइव लगा के गेंद को पकड़ा और अपनी टीम के लिए तीन रन बचाए कम से कम।
बहुत अच्छी फील्डिंग,
<clears throat> 106 हो जाएगा दिल्ली कैपिटल्स का स्कोर, आठ विकेटों के नुकसान पे 15.2 ओवर की समाप्ति के बाद। अरुंधति रेड्डी आएंगी वापस स्ट्राइक पे, छह गेंदों पे छह रन बना के वो खेल रही हैं। <clears throat> दाएं हाथ से ओवर द विकेट, इस बार गेंद को गेंदबाज के ऊपर से लॉफ्ट कर दिया, गेंद सीधे लॉन्ग ऑफ पे चौके के लिए।
शॉट
कमाल का शॉट ये।
बहुत ही बढ़िया। दूसरा चौका अरुंधति के बैट्स बैट से ही आया है। दस पे पहुंच गई हैं वो और दिल्ली कैपिटल्स 106 पे पहुंच जाएंगे। आठ विकेट के नुकसान पे अपनी काबिलियत दिखा रही हैं। और ये लप्पे वाले शॉट नहीं है, ये दोनों शॉट कैपिटल शॉट है।
और यार ऐसा देख के लगा कि ये बल्लेबाजी जानती हैं।
बिल्कुल, जो पिछला शॉट खेला था इनसाइड आउट खेला था एक्स्ट्रा कवर में, और ये सीधे बैट से मारा है, तो बैटिंग जानती है वो, और देखना होगा कि कितनी देर और टिक पाएंगी। एक बार फिर कदमों का इस्तेमाल, इस बार कनेक्शन ठीक से नहीं हुआ है, लॉन्ग ऑन पे फील्डर जाएगा, फील्डर मौजूद है वहाँ पे, सिंगल ही मिल जाएगा। स्कोर हो जाएगा 111 आठ विकेट के नुकसान पे। छः रन इस ओवर से आ चुके हैं। इन दो गेंदों में एक बाउंड्री और चाहिए रिक्वायर्ड रन रेट को वापस नीचे लाने के लिए और मैच में बने रहने के लिए, क्योंकि 25 बॉल्स पे अब 36 रन चाहिए।
दाएं हाथ से ओवर द विकेट, आगे बढ़ के गेंद को फ्लिक किया, गेंद सीधे डीप स्क्वायर लेग पे, वहां खिलाड़ी मौजूद है, इसलिए एक ही रन लेने का मौका।
Smart batting by Shikha as well, जहाँ कोई रिस्क नहीं लिया उन्होंने, ग्राउंडेड स्टाइल में शॉट खेला और स्ट्राइक पे वापस अरुंधति को लाए हैं, क्योंकि जानती हैं वो यहाँ पे बड़ी हिट की ज़रूरत है। एक बड़ा हिट आएगा तो मैच में वापसी बनी जा सकती है। Long on long off, deep mid wicket और डीप स्क्वायर लेग, ये फील्डिंग की पोजीशन है। फ्लाइट मत करिएगा वरना चौका ही मिलेगा। ये फिर चौका है,
आगे बढ़ के गेंद को लॉफ्ट किया कवर के खिलाड़ी के ऊपर से और गेंद सीधे डीप कवर पे जाते हुए, लेकिन खिलाड़ी उसको रोक लेगा।
तीन रन मिल जाएंगे,
अच्छी फील्डिंग वहां पे, लेकिन रन भागने होंगे कम से कम तीन, लेकिन क्या तीन लिए गए? जी हाँ, तीन रन ले लिए गए।
अब हो जाएंगे तीन। ओवर थ्रो हुआ है यहाँ पे और जिसकी वजह से बॉलर जो है उसको पकड़ नहीं पाई और बहुत ही अच्छी रनिंग बिटवीन द विकेट्स इन दोनों बैटर्स के बीच में देखने का मौका मिला। दो से तीसरा ले लिया गया। ओवर की समाप्ति भी हो जाएगी। 115 पे आठ है score, match is still on, 33 24 balls पे।
बिल्कुल सही कहा आपने। और यहाँ पे अरुंधति रेड्डी की तारीफ करनी पड़ेगी कि इतने नीचे आई हैं और बल्लेबाजी करना कुछ खास जानती नहीं है, लेकिन यहाँ पे अभी दिखाया है कि कुछ शॉट मैं भी लगा सकती हूँ। नौ गेंदों पे चौदह रन बना बना के खेल रही हैं दो चौके उन्होंने अपनी पारी में अब तक लगाए हैं। यहाँ पे प्रबल गुप्ता जी कह रहे हैं they can still win if they play shot like this. बिल्कुल जीत सकते हैं। अरुंधति रेड्डी का टिकना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक आवश्यक है क्योंकि वो कुछ शॉट लगा सकती हैं और वो उन्होंने दिखाया भी है। यहाँ प्रेम राज शर्मा कह रहे हैं आरसीबी आउट नहीं होगी, गुजरात छः पॉइंट कर पॉइंट तक पहुँच सकती है और यूपी का करना ज़रूरी है। मतलब उन्होंने भी अपनी गणित लगाई है।
भाई आपकी गणित ये कहती है कि यूपी अपना आखिरी मुकाबला जीतने वाली है। फिलहाल कदमों का इस्तेमाल किया, पुल किया है, गेंद बाउंड्री के बाहर, वन बाउंस चौका मिलेगा।
नो होना चाहिए यार ये।
और अगर ये नो बॉल है, कदमों का इस्तेमाल किया था ना तो नो नहीं होगा ये।
नो नहीं होगा, लेकिन फिर भी यार काफ़ी ऊपर थी बॉल।
और जी हाँ बिल्कुल चौका ही दिया गया, कदमों का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पे, नो बॉल नहीं होगी। खुद बैटर भी जानती है नो बॉल नहीं होगी क्योंकि तीन चार दो तीन कदम आगे आ गई थी यहाँ पे चौके के साथ। यहाँ पे जो है पूरे तरीके से स्कोर बढ़ा है एक सौ उन्नीस आठ विकेट के नुकसान पे। और बढ़िया बैटिंग यार, इंटरेस्टिंग बना दिया इन्होंने इस मुकाबले को। अब तेईस पे सत्ताईस चाहिए and the match is on for Delhi Capitals, लेकिन अब विकेट नहीं गंवाना है। यहाँ पे अगर आपने विकेट गंवाया तो आपके लिए दिक्कत आ सकती है। अनलीन देवल तैयार, माफ़ी चाहूँगा पूनम यादव तैयार, एक बार फिर कदमों का इस्तेमाल किया है लेकिन इस बार शॉर्ट कवर पे फील्डर मिल जाएगा। और इनफैक्ट क्योंकि ऑफ साइड पे बहुत अच्छा शॉट खेल रही हैं तो एक फील्डर भी लगाया गया डीप में जो कि बना के रखा हुआ है। बेहतरीन बैटिंग चलती हुई यहाँ पे, बिल्कुल मैच बन रहा है बाईस पे उनतीस।
चलिए तो ओवर की तीसरी गेंद लेके तैयार है स्नेह राणा और दो विकेट ले
अरे क्या बात है।
रेडी मार रहे हैं, रेडी
चुके हैं अब तक।
वेरी गुड
दाएं हाथ से ओवर द विकेट दाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए क्या क्या बड़ा शॉट, फुल टॉस बॉल थी, उसको ड्राइव कर दिया गेंद सीधे शॉर्ट कवर के खिलाड़ी के पास और तेजी से रन के लिए दौड़ गई। यहाँ पे दोनों ही खिलाड़ी, एक रन मिला, सिंगल मिला।
सिंगल मिलेगा
120 पे 8, 16.3 ओवर की समाप्ति के बाद।
तो बाउंड्री आ गई है, बाउंड्री आ गई है यहाँ से।
अच्छी बैटिंग कर रही है यार बड़ी।
अब चाहिए एक और सिंगल। मुझे लगता है इस गेंद पे अगर ये सिंगल ले लेती है और आखिरी दो गेंदों पे एक चौका और लग जाता है तो मज़ा आ जाएगा इस मैच में।
यस
गेंदी बनी रहेगी। इक्कीस पे अट्ठाईस चाहिए यहाँ पे। Single is needed from Shikha जो कि अब तक वो बहुत अच्छे से करती आई है। जी हाँ बिल्कुल, just a flick of the bat, smartest batting by a tail hander ever seen.
वेरी गुड यार बेहद। सही में। बहुत आपको पता है आपके जो दूसरा प्लेयर है उसमें एक हिटिंग कैपेबिलिटी है आप उसको बैटिंग दीजिए। बहुत अच्छा सेंसेबल क्रिकेट जिसे कहते हैं ना भले वो टी ट्वेंटी हम कहते हैं कि स्लैम बैंग एक्शन वाला है जी नहीं आपको भी दिमाग चलाना पड़ता है। बहुत सारे ऐसे मोमेंट्स आते हैं और वही चीज करती हूँ यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से शिखा पांडे और अरुंधति रेड्डी को। अब ये चीज देखनी है कि प्लीज अपना यहाँ पे संयम ना खोएं। आ, आप जिता सकती है मैच को जिस तरीके से आप बैटिंग कर रही हैं।
बिल्कुल पेशेंस रखना होगा आपको। छह रन इस ओवर से ऑलरेडी आ चुके हैं, दो गेंदें शेष हैं और इस बार कदमों का इस्तेमाल किया, गेंद को सीधे बैट से मारा है लॉन्ग ऑन की तरफ, एक सिंगल ही मिलेगा, कोई बात नहीं।
ओह शॉट,
आपको अंत तक मैच को लेके जाना होगा जैसे महेंद्र सिंह धोनी किया करते थे।
यस यस
You never know you can clear this score जो कि आपको मिला हुआ है। स्कोर अभी भी 122 आठ विकेट के नुकसान पे। और फेयर प्ले अवार्ड्स की अगर बात की जाए तो नंबर वन पे मुंबई है।
अरे वो उन, उनको पाँच मैच में बावन पॉइंट कैसे मिले हुए हैं?
Mumbai Indian
Down the leg side तोहफा तोहफा तोहफा।
अरे भाई साहब।
कबूल किया।
कबूल किया कबूल किया कबूल किया। एक और चौका मिल जाएगा यहाँ पे।
बहुत सही बहुत सही। पाँच रन भाई, पाँच रन मिल गए।
पाँच रन बिना गेंद के।
आठ रन चले गए, आठ रन चले गए इस ओवर में।
खराब विकेट कीपिंग भाई।
खराब।
ये ये कैप्टन का हाल है, स्मृति स्नेह राणा।
नहीं नहीं, देखो, बॉल तो खराब थी थी, लेकिन कीपिंग उससे भी ज़्यादा खराब।
भाई बहुत, देखिए मैं एक बात बताऊँ, तेज बॉल था, विकेट स्टंप स्टंप से चिपक के वो खड़ी हुई है, down the leg side, leg stump के भी बहुत ज़्यादा बाहर थी, तो उसको पकड़ना एक टारगेट हो जाता है।
और तेज बॉल थी, इतना आसान भी नहीं होता वैसे। बहुत बार है।
और ग्यारह गेंदों में बाईस रन आए पिछले मैच इज ऑन, अट्ठारह उन्नीस गेंदों में इक्कीस रन चाहिए, बहुत दूर है।
आप देखिए तो सही वो कितना बाहर खड़ी है।
उन्होंने अटेम्प्ट किया, ऐसा नहीं है कि उन्होंने अटेम्प्ट नहीं किया, बहुत बिल्कुल।
हाँ। और वो कितना बाहर खड़ी ऑफ़ साइड, ऑफ़ स्टंप के।
तो ये खराब गेंदबाजी,
उसके बाद भी कितना वो बाहर गेंद किया।
हम्म।
चलिए ओवर की
हम्म।
बस अब आखिरी बॉल पे आप सिंगल लीजिए, काम हो जाएगा आपको। मेरे
और क्या यार?
और क्या?
ख्याल से सिंगल भी नहीं लेना आपको। शिखा पांडे का अगर वहाँ पे डॉट भी करेंगी तो चलेगा, क्योंकि 19 बॉल पे 21 चाहिए।
शॉर्ट ट्राई करना चाहिए।
नहीं नहीं भाई, विकेट चला जाएगा, दिक्कत आ जाएगी।
क्या हो जाएगा? तभी आपने अगर एक चौका लगा दिया तो
भाई
नहीं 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 भाई,
कितनी अच्छी स्थिति में आ जाओगे आप।
मैच बन गया ये।
नहीं नहीं। आप अगर सही कह रहे हैं, इस इस बात पे ये है कि आप कोई शॉट मत बनाइए, ज़्यादा बड़ा शॉट मत करिए।
मारो मारो।
बड़ा आप आप ग्राउंडेड शॉट मारिए, ग्राउंडेड में अगर आपको चौका मिल जाए तो उससे बढ़िया कोई बात ही नहीं, लेकिन हवा में आप
हाँ हाँ मिल जाए तो मिल जाए, बिल्कुल।
यार देखो, आप डॉट कर नहीं सकते, आप सिंगल ले नहीं सकते।
मत कीजिए। नहीं, आप इस टाइम डॉट कर सकते हैं।
लंबी चर्चा चलती हुई। भाई किस चीज का डीआरएस लिया उन्होंने?
अरे भाई, उनको लग रहा है कि कहीं उससे लगी है,
अरे भाई साहब,
कुछ भी।
कुछ भी चलता है।
ये रीजन था आयुष भाई, ये रीजन था कि मैं व्हाइट बॉल के रिव्यू के खिलाफ था।
मैं देखो, मैं कह रहा हूं इस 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 बात पे तो मैच वैसे हरा दो, जायंट्स को
कुछ भी
हराओ इनको, बोलो।
हरा दो।
तुमने लिया कैसे ये रिव्यू
लिया कैसे ले लिया तुमने?
रिडिकुलस यार, मतलब
अबे तो चौका फिर से क्या दे रहा है, हमें पता नहीं कि चौका गया था।
आप ये सोचिए अगर पैड पे हल्की सी भी लग जाती ना तो ये बॉल इतनी तेजी से बाउंड्री तक नहीं जाती।
नहीं जाती, नहीं जाती।
तो इतना तो कॉमन था यहाँ पे जो कि रिव्यू गवा दिया है यहाँ पे, तो रिडिकुलस यार।
चलिए, ओवर की अंतिम गेंद, दाएँ हाथ से ओवर द विकेट. इस बार गेंद को ड्राइव किया, गेंद सीधे
अरे good, very good, very good.
और ट्रस्ट कर रही है अरुंधति यहाँ पे,
गई
हाँ
सिंगल
वाइडिश लॉन्ग ऑफ़ के खिलाड़ी के
सही है,
ले लिया आखिरी बॉल पे।
पास और अच्छी बल्लेबाजी यहाँ पे शिखा के द्वारा।
सही है।
यहाँ पे सिंगल ले लिया और ओवर की नई ओवर की नई ओवर में शुरुआत पे होंगी वो।
यस, और वहां पर भी उनको यही करना है, सिंगल लेना बस और कुछ नहीं।
और वहाँ पे भी सिंगल लेना है।
गलती से एज वेज से कोई चौका लग जाए तो आपकी भैया आपका लक है, फिर आपको बच जाएगा।
अट्ठारह गेंदे बीस रन, जबरदस्त परफॉर्मेंस, गेटेबल आराम से।
गेटेबल है भाई, बहुत गेटेबल है।
Delhi Capitals is on fire और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के खिलाड़ी भी दिल्ली को सपोर्ट कर रहे होंगे यहाँ पे। वो चाहते हैं कि दिल्ली जीते ताकि उनके लिए टूर्नामेंट ये खुला रहे अभी भी।
और मैं तो खुद चाहता हूँ कि दिल्ली जीते और वो क्वालिफाई कर जाएंगी, वो तो सीधा दस पॉइंट के साथ उन्होंने क्वालिफाई कर जाना है।
बिल्कुल
और आप करिए क्वालिफाई। और इतना अब आप देखिए वो मैरिजैन कैप का वो जो विकेट है वो कितना इंपॉर्टेंट होगा। अगर वो खेल रही होती तो हम ये कैच कह सकते थे कि उन्नीस बॉलों में पंद्रह या चौदह रन चाहिए, क्योंकि वो और भी ज़्यादा एक्सप्लोसिव खेलती हैं आपके लिए।
बिल्कुल।
चलिए उन्हीं की गलती थी जिस तरीके से वो आउट हुई, लेकिन अरुंधति रेड्डी के लिए ये मैच आ, मतलब एक तरीके से वो हो सकता है कि यादगार।
भाई साहब, टिकट टू इंडियन टीम हो सकता है अगर यहाँ पे मैच जीता जाए, क्योंकि इस मैच के बेसिस पे <clears throat> कोई भी क्या क्या कोई भी खिलाड़ी उनको आपके आपको स्क्वाड में रखना चाहेगा।
हाँ यस बिल्कुल।
किम गार्थ आई है, चलिए इनका ओवर जो है काफी मुश्किल होगा और आते ही शॉट लगाया भाई, और चलिए फील्डर है लेकिन अच्छी शॉट, बहुत अच्छा shot, बहुत अच्छा शॉट, और एक रन लेने में कामयाब रही।
Shot what a shot
अच्छी बात यह है कि अरुंधति रेड्डी जो है वो आ चुकी है स्ट्राइक पे, और अगर वो अब इनको ट्राई करना चाहिए कि अगर आप चौके नहीं मार पा रही डबल लीजिए, आप ऐसा गैप ढूंढिए जहां पे आप डबल ले सकें।
स्ट्राइक पे।
Saika Ishaque बारह विकेट, हेली मैथ्यूज दस विकेट।
दोनों मुंबई।
तीसरी पे यूपी की सोफी एक्लिस्टन है, चौथी पे शिखा पांडे हैं जिन्होंने छः मैचेस में आठ विकेट लिए हैं और इस समय बैटिंग करती हुए फिलहाल नजर आ रही हैं। दूसरी गेंद slower ball inside out drop and it is going towards the boundary.
और ये very good,
Will it go? Will it go? Will it go?
yes very good,
Yes, much needed boundary for Arundhati and Delhi Capitals is on fire. अरे भाई पंद्रह रन रह गए यार सोलह बॉल्स पे।
बिल्कुल। अरे ये मैच अब, अब इनकी सबसे बड़ी पता है दिक्कत क्या है, कभी कभार टेल एंडर्स की दिक्कत ये होती है कि चौके छक्के तो मार लेते हैं लेकिन single doubles में हाँ हाँ ये अच्छी बात है।
She is not play she is not playing like a tail ender यार, she is playing brilliantly.
और ये खराब फील्डिंग है, ये, ये पकड़नी चाहिए थी,
बहुत।
ये कैच नहीं तो फील्डिंग तो होनी चाहिए थी यहाँ पे।
फील्डिंग तो होनी चाहिए थी यार।
और जब जानते हैं आप आउटफील्ड इतना तेज है तो you should you should catch it.
अब सिंगल डबल्स का खेल है, अब आप एक डबल भी ले लेंगे ना यहाँ पे आपके लिए, हाँ बस आपको ये चीज करनी है।
Just stay on the crease till the last ball and you are winning it.
चलिए
अब दिल्ली यहां से खुद हारेगा,
हाँ
तीसरी गेंद दाएं हाथ से ओवर the wicket, दाएं हाथ के बल्लेबाज के लिए यहाँ पे हल्के हाथों से खेला और गेंद सीधा बैकवर्ड पॉइंट के खिलाड़ी के पास।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, टाइम है आपके पास, टाइम है आपके पास अभी भी।
कोई दिक्कत नहीं, चार आ गए भाई,
पंद्रह पे पंद्रह चाहिए ना, अभी भी बॉल ज्यादा नहीं हुई है, सबसे अच्छी ये बात है,
छह की रिक्वायर्ड रेट है, आराम से हो जाएगा।
मतलब अभी भी ना मतलब जोखिम लेके आपको विकेट नहीं देना है, समझदारी चाहिए आपको।
यही तो बात है, विकेट नहीं लेना। यस
लेकिन मैं तारीफ करूंगा गुजरात जायंट्स की कैप्टन की, क्योंकि जिस गति से गेंदबाजी चल रही है, आप ये देखिए अभी टेन थर्टी हुए हैं
कीजिए।
हम्म
and it's eighteen over in progress, तो जो टाइम ऑफिशियली होना चाहिए बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है।
वो सही चल रहा है
पैड्स पे बॉल, हवा में गेंद, फील्डर उसके नीचे नहीं
हवा में गेंद है,
और बच गया, दो रन।
पहुंच पाएंगी। वन बाउंस फील्ड किया जाएगा, एक ही रन मिलेगा।
अरे यार
Happy with the single, that's fine. चौदह पे चौदह चाहिए अब एक सौ चौंतीस रन आठ विकेट के नुकसान पे।
चलो अच्छी बात है,
अरुंधति पहुंच गई पच्चीस पे सोलह गेंदों का सामना करने के बाद। और इंडिया की टीम का तो पता नहीं, लेकिन डीसी की टीम का इनका टिकट कट गया है फाइनल तक के लिए।
बिल्कुल। मेरे को लग रहा है कि यहाँ पे जो है आ, जरूर अब यहाँ पे मैच जीत सकती है दिल्ली कैपिटल्स की टीम। चौदह पे चौदह चाहिए। किम गार्थ का ये आखिरी ओवर है, उसके बाद एक ओवर रहता है स्नेह राणा का और एक ओवर रहता है एशले गार्डनर का। और चलिए देखिए बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया क्रिकेट, बहुत बढ़िया क्रिकेट चल रहा है यहाँ पे, सही में
हाय हाय हाय, जबरदस्त, ये तालियां बनती है इस रन के लिए। सिर्फ छू के भाग ली वहां पे, लगान में आना छू के भाग, यहाँ पे छू के ही भागी है और सिंगल लिया है।
सही।
एक सौ पैंतीस पे आठ हो गया इसको दिल्ली कैपिटल्स का। अब आखिरी गेंद आनी बाकी है, अरुंधति पे भरोसा दिखाया जा रहा है।
सिंगल, क्या लगता है सिंगल?
देखिए सिंगल तो लेना ही है आपको, आप बड़ा हिट आप मारिए, लेकिन आपको सिंगल तो लेना है।
मुझे लगता है बड़े हिट ट्राई करेंगे।
अगर आपको लगे ना ये बॉल फंस के आ रहा है,
मुझे लगता है कि ना गेंदबाज इजी गेंद डालेगा ताकि आप सिंगल ले ले, लेकिन आपको शॉट लगाना है।
हाँ, और सबसे बढ़िया बात है कि अगर आपको लग रहा ना कि फंसी हुई गेंद आ रही है, आप सिंगल ही ले दीजिए, वो ठीक है, आउट होने से तो बचेंगे आप। ये लीजिए
In the air, Taken!
यही चाहता था मैं, यही मेरे को लग रहा था होगा। आप जो है फिर क्यों बड़े शॉट के लिए जा रहे हैं? आपको सिंगल लेना चाहिए था, आपने मैच दे दिया। अब
Oh shit.
चलिए यहाँ पे आउट हो गई है अरुंधति रेड्डी। काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी लेकिन अपनी टीम को जीत की ओर नहीं ले जा सकी।
ये खराब है
नहीं।
हालाँकि मौका अभी भी है दिल्ली की टीम के पास।
यार, नहीं खेलना चाहिए था आपको ऐसे।
शॉट सिलेक्शन सही था, बड़ा हिट लगाना चाहती थी, इनफील्ड क्लियर करना था, बट बॉल को स्टडी नहीं किया उन्होंने। बॉल को उंगलियाँ फेरी थी, गेंद घूमता हुआ आपकी तरफ आ रहा था, स्लोअर बॉल थी ये और वहाँ पे फंस गई। राणा का आसान सा कैच, घात को मिलता हुआ विकेट और अब बैटिंग करने के लिए आ रही हैं पूनम यादव।
पूनम यादव,
चलिए पूनम, दिखाइए अपनी।
भैया सीधी सी बात है, आप सिंगल लीजिए, सिंगल सिंगल लेते रहेंगे, मैच अभी भी आपके हाथ में बन सकता है।
हाँ, अब मेजॉरिटी में शिखा पांडे को स्ट्राइक पे रखना होगा।
हाँ आप बिल्कुल यहाँ पे जो है सिंगल सिंगल लेते रहिए। अब
अभी चार पाँच बॉल तक तो सिंगल ही लो
यही यही करिए आप, एक ना एक बॉल ऐसा जरूर आएगा जिसके पास आपके चांस बनेगा।
जिसपे मौका बनेगा आपको।
हाँ और जिस तरीके से स्नेह राणा बॉलिंग करा ली, मुझे लगता है एक वाइड वाइड फेंक के खुद ही कहीं चौका वौका ना दे दे।
सही में।
<laughs> बारह पे तेरह चाहिए यार, यहाँ पे ये गलत शॉट खेला आपको प...
चलिए बारह पे तेरह।
और पहली सबसे गंदी बात ये क्या की है, मैं कहूँगा आखिरी बॉल थी, आपको शॉट मारने की जरूरत क्या थी, आप सिंगल ले लेते यार, सिंगल लेके आप स्ट्राइक रखिए अपने पास।
हम्म।
खराब खराब खराब,
चलिए still hats off to Arundhati की मैच को यहाँ तक ले आई हैं, the way she perform.
बहुत अच्छा खेले यार, वेरी good very good, अच्छी नॉक, अच्छा कैमियो।
आप टेल एंडर्स से इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। उन्नीसवें ओवर की शुरुआत ऑफ स्टंप के बाहर जाके फ्लिक कर दिया गेंद को ऑन साइड पे एक सिंगल मिल जाएगा, स्कोर हो जाएगा अब 136, 9 विकेट के नुकसान पे 11 गेंदे हैं और 12 रन चाहिए। 11 गेंदे 12 रन से एक सौ बहत्तर मैचेस का तजुर्बा है पूनम यादव के पास। छू के भागने की बात ज़रूरत है यहाँ पे फिलहाल। और शिखा पांडे, इन दोनों को अंत तक टिकना चाहिए यार, मैं तो कहूँगा अंत तक टिकना चाहिए, बड़ा हिट लगाना ही नहीं है यहाँ पे।
बिल्कुल मैं तो कह रहा हूँ सिंगल डबल आप सिंगल लीजिए ना, सिंगल लेके जाइए, बस खत्म है।
इस बार पैड पे लगी है, टच करने में कामयाब नहीं हो पाएंगी, रन नहीं मिले।
नहीं वही है ना,
Pressure pressure on Delhi Capitals वापस, और मुझे बहुत मुश्किल लग रहा है अब यहाँ से।
नहीं यहाँ से मुश्किल लग रहा है। अब आपको अगर मैच जिताना है तो शिखा पांडे को ही खेलनी पड़ेंगी सारी बॉलें।
बिल्कुल शिखा पांडे अगर यहाँ पे कुछ बड़े हिट लगाने में कामयाब हो जाती हैं तो I think it will be easy, otherwise the match is gone.
ओए देखो चलो जी एक और डॉट बॉल, नौ पे बारह चाहिए अब। अब तो या अब तो मुश्किल है, मुश्किल है। अब वैसे भी एक विकेट बाकी है तो और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया है कि एक विकेट आप कैसे जो है यहाँ से मचाएंगे। लेग साइड पे इतनी ज़बरदस्त फील्ड लगा रखी है कि आप गैप्स निकालने यहाँ पे आपके लिए मुश्किल है। ओए भाई साहब मारा तो है, शॉट आउट हो गई और Match खत्म।
चलो out.
दिल्ली यहाँ पर मैच जो है हार गया है। आप मैच जीत सकते थे बहुत आराम से, but जाना किया।
And ladies and gentlemen, Gujarat Giants are uh, back in this tournament. Royal Challengers Bangalore is officially out of this tournament.
हाँ <laughs>
तो दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स ने ये मुकाबला हार लिया है।
नहीं
उनके आठ है, उनको अगला मुकाबला जीतना होगा। पॉइंट्स टेबल की तरफ हम आपको ले चलते हैं यहाँ पे, बहुत जल्दी पॉइंट्स टेबल अपडेट हो जाएगा, उसके बाद हम आपको बताएंगे कि क्या स्थिति है इस समय पॉइंट्स टेबल की। दिल्ली कैपिटल्स का गिरावट होगा।
Delhi Capitals इस समय दूसरी पोजीशन पे है आठ अंक के साथ।
अभी भी दूसरे पे ही रहेंगे।
तो क्वालिफाइड तो है, लेकिन देखना ये होगा कि क्या सेकंड क्वालिफाई कर पाएंगे, क्योंकि
अगला मैच इनका अगला मैच इनका मुंबई से है।
ठीक है,
हम्म तो चलिए मैं चाहता हूँ कि दिल्ली जीते उस दिन और दिल्ली पहुंचे।
बहुत बढ़िया।
हम्म माउस कहाँ पे? चलिए मैं चाहता हूँ कि अगला मैच जो दिल्ली और मुंबई का है वहाँ पे दिल्ली जीते, और चाहता हूँ जो दो टॉप टू टीम्स हों वो दिल्ली कैपिटल्स और दिल्ली कैपिटल्स और वही हो।
अरे इस पे चल नहीं रहा।
चलिए देखते हैं कि क्या होगा, और आप रिफ्रेश करते रहिए, हो जाएगा। चलिए भैया एंड यही रहा है मैच है कि गुजरात जायंट्स जो है वो आज मैच जीत गया है, और इसी मैच की वजह से अब जो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर है वो बाहर हो चुकी है।
रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर है वो बाहर है, क्योंकि द रीज़न भी बता देता हूँ, अगर आप लोग सोच रहे हैं क्यों, तो उसका रीज़न भी बता देता हूँ कि यूपी और गुजरात का आमना सामना होना है एक मुकाबले में, और उसमें कोई भी जीतेगा तो उनके छः अंक हो जाएंगे, तो फिर और नेट रन रेट आपकी बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो या तो आप दुआ करिए कि नेट रन रेट बाकी दोनों टीमों की भी ख़राब हो जाए और इतनी ख़राब हो जाए कि वो आपसे भी बदतर हो जाए, तो ये हो सकता है।
हम्म यही खराब है। <laughs> नहीं नहीं,
अदरवाइज़ तो मुझे नहीं लग रहा है कि इसमें कोई डिफरेंस आने वाला है। दिल्ली कैपिटल दूसरे ही पोजीशन पे रहेगी आठ अंक के साथ, तीसरे पे यूपी और गुजरात जो है वो उठ के अब चौथे पे आ जाएगी, क्योंकि नेट रन रेट उनका तो पॉजिटिव में है ना
गुजरात के चार हो जाएंगे, चौथे पे आ जाएगा। नहीं, उनका माइनस में ही है, यूपी का माइनस में, minus zero point one one nine six.
यूपी का। Still इनका तो माइनस थ्री है ना, तो इतना डिफरेंस नहीं आएगा भाई।
माइनस ये तो इतना नहीं जाएगा, ये सिर्फ, ये सिर्फ पॉइंट्स के दम पे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर से ऊपर चले जाएंगे।
दस रन से ही जीते हैं तो बस बस चौथी पोजीशन पे आ जाएंगे पॉइंट्स के, क्योंकि चार अंक उनके भी हो जाएंगे। Now this tournament is going to be interesting because दो टीमें आमने सामने रहने वाली हैं यहाँ पे।
हम्म, मजा आएगा। हम्म, बिल्कुल। तो चलिए यहाँ पर अभी आपको पॉइंट्स टेबल जो अपडेटेड है उसका जो है आपको पूरा दिखाएंगे किस तरीके से अब गुजरात जायंट्स और दिल्ली कैपिटल्स का जो नेट रन रेट है वो अब कहाँ पे पहुंचा है इस लॉस के बाद। लेकिन ये काफ़ी अनफॉर्चुनेट रहा दिल्ली के लिए क्योंकि ये मैच जो है जीत सकते थे। चलिए यहाँ पर आ चुका है और दिल्ली कैपिटल्स जो है छः मैच खेल के चार जीती है, आठ उनका जो है पॉइंट है, लेकिन रन रेट अभी भी plus one point five four two है। वहीं अगर हम बात करें गुजरात जायंट्स की तो छः मैचेस में से दो जीती है, चार पॉइंट हो चुके हैं और रन रेट कुछ भी हो, but Royal Challengers Bangalore are out of this tournament.
ठीक है, चलिए मुलाकात होगी अब आपसे कल दोपहर में, क्योंकि मुकाबला है।
इससे पहले, इससे पहले हमारे जो स्पॉन्सर्स हैं उनकी बात कर लेते हैं।
जी जी
मोस्ट प्ले जो हैं वो हमारे स्पॉन्सर हैं, और अगर आप आ, अपनी प्रेडिक्शन से कुछ प्राइजेस जीतना चाहते हैं तो पिन कमेंट में जाके जो लिंक दिया हुआ है वहां पे जाके क्लिक कीजिए, रजिस्टर कीजिए, उसके बाद अपने प्रेडिक्शंस के दम पे आप जो है बहुत सारे इनाम जीत सकते हैं। तो भैया वाई आर यू वेटिंग, आप जाइए और बहुत सारे इनाम जीतिए।
जी बिल्कुल, अब आपसे मुलाकात होगी कल दोपहर में, जब मुकाबला लेकर आएंगे हम भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया, एक बज के पंद्रह मिनट पे ठीक हम लाइव आ जाएंगे। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन आ जाएगा। तब तक अपना ख्याल रखें, stay healthy, stay safe, stay together. Thank you very much, good bye.
Bye bye.